हाँ जी, <clears throat> good morning. तो आज एडवांस कैपिटल बजटिंग का <clears throat> last part, second and last part, okay. और पिछली क्लास में जो बोर्ड नोट्स दिया गया था डिस्क्रिप्शन में वो कंप्लीट नहीं था, बोर्ड नोट्स बनाने थे नहीं एक्चुअली, तो पक्का टाइम लगा होगा। अ, सर। और इसके अलावा टेस्ट वेस्ट का क्या सीन चल रहा है? टेस्ट वेस्ट का छोड़ो अभी यार, ट्यूसडे तक ना ख़त्म करना है रिवीजन सीरीज़, एक बार ख़त्म होना मतलब जल्दी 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 करने की कोशिश कर रहा हूँ। टेस्ट पेपर जिन्होंने दिया है वो मैं चेक कर लूँगा। अब यहाँ बात करते हैं क्या advance capital budgeting. Advance capital budgeting में हम पढ़ रहे थे रिस्क एंड अनसर्टेनिटी, जिसमें हम लोगों ने स्टैटिस्टिकल अप्रोच पढ़ा था। सर क्या होता था स्टैटिस्टिकल? तो यह प्रोबेबिलिटी वगैरह दिया रहता था, तो standard deviation, coefficient of variation वगैरह निकालते। उसके बाद सर हमने कन्वेंशनल टेक्निक्स पढ़ा था, जिसमें आर ए डी आर और सर्टेनिटी इक्विवेलेंट पढ़ा था, और अदर टेक्निक्स वगैरह में ये चल रहा था हमारा, जिसमें आपने सेंसिटिविटी एनालिसिस पढ़ा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। सेंसिटिविटी एनालिसिस टेक्निकल भी है, अगर मैं कहूँ एडवांस कैपिटल बजटिंग में कुछ अगर टेक्निकल पार्ट है तो वो है सेंसिटिविटी एनालिसिस। और एक और आएगा हर्ट्स एंड हिलियर मॉडल, ठीक है। सेंसिटिविटी एनालिसिस में एक क्या समस्या थी सुनोगे, एक ये समस्या थी सेंसिटिविटी एनालिसिस में मेजर कि यार सर आप अगर आप सेलिंग प्राइस में चेंज करते हो, सेलिंग प्राइस आप बुरा बुरा सोचते हो, आपको ऐसा लगता है जो यार जो पहले प्रोडक्ट हम दो सौ रुपये का बेचेंगे, बेच रहे थे, अगर बुरा होगा उसको हम दस परसेंट या बीस परसेंट डाउन पर बेचेंगे तो क्या होगा, उसकी वजह से एनपीवी पे क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन सर आप कहते हो कि यार नंबर ऑफ यूनिट्स उतना ही रहेगा, आप कहते हो कि वेरिएबल कॉस्ट उतना ही रहेगा, क्या बात कर रहे हो? अगर सेलिंग प्राइस डाउन होगा तो नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ेगा भाई, आप कैसी बात कर रहे हो? फिक्स कॉस्ट पे फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? अगर नंबर तो यार एक फैक्टर का दूसरे फैक्टर से रिलेशन होता है, पर सेंसिटिविटी एनालिसिस में एक एजम्पशन है कि एक समय पर आपको एक ही फैक्टर चेंज करना है। तो फिर पिक्चर में आया सिनेरियो एनालिसिस। तो सिनेरियो एनालिसिस क्या होता है? बोले यार आप सारे फैक्टर्स एक साथ चेंज कीजिए, एक सिनेरियो बनाइए। अगर इकोनॉमी बूम हो तो बताओ सेलिंग प्राइस ये होगा, यूनिट्स इतना होगा, वेरिएबल कॉस्ट इतना होगा, उस सिनेरियो के हिसाब से आप एनपीवी निकाल लीजिए। अगर मान लो बूम ना हो, रेसेशन हो, तो यार सेलिंग प्राइस कम होगा, यूनिट्स भी कम बिकेगा, वेरिएबल कॉस्ट शायद बढ़ सकता है या कम होगा, उस हिसाब से आप एक सिनेरियो के हिसाब से एनपीवी निकाल लीजिए।
और फिर उसका देखिए कि स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह क्या होता है, एनपीवी क्या आता है, वर्स्ट केस सिनेरियो में एनपीवी क्या आता है, बेस्ट केस सिनेरियो में एनपीवी क्या आता है। अच्छा सर, इसी को आप, अ, डिसीजन ट्री भी बोलोगे या इसी को आप प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच बोलोगे, डजेंट मैटर, हमें नाम में नहीं जाना है कि क्या है। तो सिंपल सी बात है, मैं बात किसकी कर रहा हूँ, सिनेरियो एनालिसिस। एक एग्जाम, अ, क्वेश्चन नंबर है मेरे पास, टाइम बर्बाद ना करूं। Question number 43, scenario analysis illustration number 10। Illustration number 10, अ, कहाँ का है सर? ये आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन है और सिंपल क्वेश्चन है सर। ये सीए इंटर में भी था क्या? हाँ सर। पैसा कितना लगा रहा है? 14 लैक्स, ठीक है। इसको तो मैं वैसे भी क्लास में होमवर्क दिया था, पर चलो समझा देता हूँ। चौदह सौ, अ, चौदह लाख रुपया सर। अगर बुरा से बुरा हुआ तो 450 लाख आएगा, 400 लाख आएगा, 700 लाख आएगा। अगर सर ऑन एन एवरेज 550, 400, अगर इकोनॉमी, अ, नॉर्मल रही तो। अगर सर बेस्ट में साढ़े छः सौ, पाँच सौ, नौ सौ। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपको कितना लेना है? 9%। आपको क्या निकालना? NPV in each scenario. NPV निकालियो, निकालोगे इस सिनारियो से निकल जाएगा सर चार सौ लाख, चार सौ चार लाख पचास हजार होगा, ये पता नहीं, चार लाख पचास हजार, चार लाख सात लाख डिवाइडेड बाय कर लोगे, डिस्काउंटिंग किससे करना, नौ परसेंट से। मोस्ट लाइकली सिनारियो में एनपीवी निकाल सकते हो, बेस्ट केस सिनारियो में एनपीवी निकाल सकते हो। इसका सॉल्यूशन मेरे पास नहीं है, आप चाहो तो मॉड्यूल से देख लीजिए। अच्छा, ये वाला पॉइंट अलग है यहाँ से। अगर X Y Z limited is certain about the most likely result in first 2 years, first 2 years में उनको फर्स्ट ईयर में 550 लाख आएगा ऐसा कंफर्म है, और सेकेंड ईयर में 450 लाख आएगा ये कंफर्म है, ठीक है भाई। बट पता नहीं है कि थर्ड ईयर में क्या आएगा, तो आपको फिर से एनपीवी, एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है, ये मान के कि वर्स्ट केस आएगा, बुरा से बुरा होगा और उससे ज्यादा क्या होगा, सिंपल। तो पहले साल चार पाँच लाख पचास हजार, फिर चार लाख पचास हजार, फिर सात लाख, डिस्काउंटिंग कर दोगे, माइनस चौदह लाख करोगे तो एनपीवी। सर ये नहीं भी समझाते तो हो जाता, यस। तो ये होमवर्क रहा, कर लोगे आप। सिनारियो एनालिसिस की कहानी लिखवा रखा हूँ, पढ़ लेना अगर टाइम मिलेगा तो। डिसीजन ट्री, तो पहला था सेंसिटिविटी एनालिसिस, ठीक है, दूसरा था हमारा सिनेरियो एनालिसिस, अब तीसरा अदर टेक्निक चल रहा है, और क्या है, decision tree. Sir decision tree क्या होता है? कुछ नहीं है, सिंपल एक डायग्राम बनाना है। इसको समझा रहा हूँ, हालांकि ये डिसीजन ट्री नहीं है एक्चुअल में, पर इससे आइडिया लग जाएगा कि क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 26, AFM मॉड्यूल का T Y K twenty, T Y K twenty देखिए क्या है।
पढ़ते हैं सर, ये क्वेश्चन क्या सीए इंटर का है? हाँ जी। तो फिर सर पढ़ाई क्यों रहा है बेटे, जल्दी से। सर अस्सी हज़ार रुपया लगाना है आज, ठीक है। फर्स्ट ईयर में पचास हज़ार भी आ सकता है, साठ हज़ार भी आ सकता है, प्रोबेबिलिटी दिया है। और अगर फर्स्ट ईयर में पचास हज़ार आया तो सेकेंड ईयर का कैश फ्लो डिपेंड किस पे करता है? फर्स्ट ईयर पे। तो डिपेंडेंट कैश फ्लो ऐसा बोलता हूँ। खैर वो अभी थोड़ी देर बाद में स्टार्ट होगा। तो पहले साल पचास हज़ार तो फिर कितना आ सकता है सेकंड ईयर में? Twenty four thousand, thirty two thousand, forty four thousand. और पहले साल अगर साठ हज़ार आया, ज़्यादा आया, अगर कहना ये चाहता हूँ मैं कि यार पहले साल कम आया ना पैसा तो अगले साल भी कम ही आएगा, हमारा बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा है ऐसा लगेगा। अगर पहले साल खूब कमाएंगे तो उसके बाद वाले साल भी खूब कमाएंगे। मतलब यार सेकेंड ईयर का कैश फ्लो किस पे डिपेंड करता है? फर्स्ट ईयर पे। डिस्काउंटिंग रेट टेन परसेंट लेना, सबसे पहले आपको डिसीजन ट्री बनाना है। सिंपल है, यह है डिसीजन ट्री, इसमें मैंने लिख दिया है, पर आपके पास तो ओरिजिनल कॉपी आपको पता है, आप कॉपी खोल के बैठना कम से कम। तो एक डिसीजन ट्री ट्राई टाइप का बनाया, हालांकि ये डिसीजन ट्री नहीं है, वो तो आगे स्टार्ट हो रहा है हमारा। सर पहले साल कितना लगा? अस्सी हज़ार, अस्सी हज़ार लग रहा है। कितना कितना आ सकता? पचास हज़ार, सॉरी सर फिफ्टी थाउजेंड आ सकता है, फिफ्टी थाउजेंड आ सकता है सर, और सिक्सटी थाउजेंड आ सकता है फर्स्ट ईयर में। इस बात की प्रोबेबिलिटी ये दिया हुआ है। और अगर पहले साल पचास हज़ार आया तो ट्वेंटी फोर आ सकता है, थर्टी टू आ सकता है, फोर्टी फोर आ सकता है, प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है। और चालीस आ सकता है, पचास आ सकता है, साठ हज़ार आ सकता है, और इसकी भी प्रोबेबिलिटी दिया हुआ। कोई दिक्कत की बात है क्या? इसी को डिसीजन ट्री बोलते हैं, हालांकि ये डिसीजन ट्री नहीं है, पर ठीक है, सी इंटर में अच्छा लगता था कि ये है, ये यही है decision tree. And calculate the expected NPV. बस एक्सपेक्टेड एनपीवी क्या है ये समझना। अब सुनना, ये बात समझ लो कि एक्सपेक्टेड एनपीवी दो तीन तरीके से निकाल सकते हैं। यहां दिक्कत आती है बच्चों को, सर कैसे निकाल सकते? मैं कहता हूं कि इसको एक कंप्लीट मान लो, बिल्कुल ध्यान से समझना, ठीक है सर, और इसको कंप्लीट मान लो, ठीक से समझना। पहले साल कितना आएगा, मैं कहता हूं ये है पाथ वन और ये है पाथ टू, मतलब यहां से देखो कि ये एक पाथ निकला, ये एक पाथ निकला, तो इसको इंडिविजुअल मानो, इसको इंडिविजुअल मानो। एक ये तरीका है एनपीवी निकालने का, इसको बोलते हैं पाथ वाइज। यहां से देखना, यहां एक पाथ, ये दूसरा पाथ। क्यों समझा रहे हो इतना? आगे आ रहा है Hertz and Hillier model, Hertz and Hillier model.
ओके, तो पाथ वाइज में क्या होता है, पहले साल का तो हमको मालूम है पचास हजार और सेकेंड ईयर का इसके इस प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लाई कर दोगे तो आएगा thirty six four hundred, multiply second year का फैक्टर माइनस अस्सी हजार, तो इस पाथ में आ गया minus four four eight four NPV. अब इस पाथ में पहले साल तो साठ हजार है और दूसरा इसको मल्टीप्लाई कर दो, चालीस हजार इंटू पॉइंट फोर, पचास हजार इंटू पॉइंट फाइव और साठ हजार, तो सर ये आ गया फोर्टी सेवन थाउजेंड। और एनपीवी निकाला तो आ गया वन थ्री थ्री सिक्स टू। इस पाथ में जाते तो एनपीवी ये है, इस पाथ में जाते हैं तो एनपीवी ये है। तो इस पाथ में जाने का क्या प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर और इस पाथ में जाने का पॉइंट सिक्स। It means मैं क्या कहना चाहता हूँ, ये एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फोर, ये एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सिक्स, मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा expected NPV. Okay, expected NPV मैंने नहीं निकाला है पर मैं बता रहा हूँ, मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा expected N. Okay, this into this, तो ये आ जाएगा एक्सपेक्टेड एनपीवी। मतलब sir four four eight four minus में इंटू पॉइंट फोर और one three three six two into point six, six two two three, six two two four चल जाएगा, सिक्स टू टू फोर। और एक दूसरा तरीका है सर, बोलो ये भी काम आएगा, सीख लो। हम पाथ वाइज नहीं जाते सर, पचास हजार और साठ हजार पहले साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते पूरा, पचास हजार इंटू पॉइंट फाइव और साठ हजार इंटू पॉइंट सिक्स कर सकते हो। और सर दूसरे साल का भी एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालते, एक पूरा साल ले लेते हैं और ये पूरा साल ले लेते हैं, ये भी आसान है, आप ऐसे भी कर सकते हो। तो सर पचास हजार into point four M plus और साठ हजार into point six M plus M plus, तो सर फिफ्टी सिक्स थाउजेंड आ गए। यस, पहले साल का काम खत्म। और दोस्त दूसरे साल का याद रखना कि प्रोबेबिलिटी कैसे होगा, चौबीस हजार आने की अब प्रोबेबिलिटी, क्योंकि आप कंप्लीट ले रहे हो तो अब चौबीस हजार इंटू पॉइंट टू नहीं कर सकते, ये चीज मैं समझा नहीं करना, आपको प्रोबेबिलिटी से प्रोबेबिलिटी का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मतलब आपको चौबीस हजार into point two into point four करना पड़ेगा सर। अच्छा, मतलब point two into point four ऐसा करना पड़ेगा, point two into point four, तो पॉइंट जीरो एट करना पड़ेगा। यस, पॉइंट जीरो एट। प्रोबेबिलिटी का मल्टीप्लाई क्यों किया, लॉजिक मैंने आपको दिया है रेगुलर क्लासेस में। ऐसे ये मल्टीप्लाई करोगे, ये मल्टीप्लाई करोगे, फिर ये मल्टीप्लाई करोगे, ये मल्टीप्लाई, ये मल्टीप्लाई, तो पूरा मिलाओगे, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालोगे सेकंड ईयर का, तो ये आएगा फोर टू सेवन सिक्स जीरो। इसमें फर्स्ट ईयर का फैक्टर, इसमें सेकंड ईयर का फैक्टर माइनस अस्सी हजार करोगे तो इतना ही एनपीवी आ जाए।
ओके सर, हमें करना कैसे, कैसे भी कर लो, ये जो करवा रहा हूँ ना ये काम आने वाला है आगे, इसी वजह कैसे भी कर लो कोई फर्क नहीं पड़ता। और तीसरा क्या हो सकता है, सिनारियो वाइज। सर ये सिनारियो वाइज क्या हो गया, मान लो कि एक सिनारियो, सुनना सिनारियो वाइज क्या है बिल्कुल ध्यान से, यस सर हम सुनना चाहते हैं। सिनारियो वाइज मैंने कितने तरीका बताया, एक पाथ वाइज, दूसरा ईयर वाइज और तीसरा सिनारियो वाइज। सिनारियो वाइज का मतलब यार भूल जाओ सब, पहले साल आउटकम कितना आ सकता, पचास हजार और चौबीस हजार, पहली, पहला सिनारियो। दूसरा पचास हजार और बत्तीस हजार, प्रोबेबिलिटी बाद में देखेंगे, पहले एनपीवी निकाल लेते, फिर पचास हजार और फोर्टी फोर थाउजेंड, तीन सिनारियो, फिर साठ हजार और चालीस हजार, चौथा सिनारियो, फिर साठ हजार और पचास हजार, इस तरह से काम करो। तो सिनारियो वाइज भी मैंने एनपीवी निकाला है, दिस इज सिनारियो वाइज। तो ये एनपीवी, ये एनपी, ये एनपीवी, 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 और इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी आपको जॉइंट प्रोबेबिलिटी ही लेना पड़ेगा, आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया एक्सपेक्टेड एनपीवी। जो आपको आसान लगता है आप वैसे कर, ओके ठीक है, कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं सर, ये इसलिए डिटेल में समझाया, काम आएगा आगे। आगे बढ़े, yes, what NPV will be project yield if worst outcome या worst scenario is realized and what is the probability of occurrence of this NPV। क्या मांग रहा है वो, पूछ रहा है यार वर्स्ट सिनेरियो में एनपीवी क्या होगा, बुरा से बुरा, बुरा से बुरा क्या हो सकता है, बुरा से बुरा आउटकम। तो बुरा से बुरा पहले साल भी कम आए और दूसरे साल भी कम आए, पहले साल भी कम कमाए और दूसरे साल भी कम कमाए, वही तो बुरा होगा। तो ये बुरा से बुरा आउटकम का एनपीवी है और उस बात की प्रोबेबिलिटी है। और हालाँकि, अ, क्वेश्चन में प्रोबेबिलिटी एनपीवी इंटू प्रोबेबिलिटी भी कर लेता है, ठीक है सर, पर जरूरत नहीं है। वैसे ये दिखाना था बुरा से बुरा आउटकम और इस बात की प्रोबेबिलिटी यही है, तो पूछेगा एक्सपेक्टेड एनपीवी तो बता देना। और सर अच्छा से अच्छा आउटकम वो तो कर ही सकते हो, पहले साल भी खूब आए और दूसरे साल भी खूब आए, ठीक है सर, तो इस बात की प्रोबेबिलिटी। एक और क्वेश्चन आ चुका है, what is the probability of negative NPV. Negative NPV आने की क्या प्रोबेबिलिटी है? सर ये भी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, तो सर इन दोनों को क्या करना, प्लस कर देना। भाई ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, उसके बाद तो नेगेटिव नहीं है, ऐसा पूछा नहीं इस क्वेश्चन में, पूछ सकता है। नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी, तो इन दोनों को ऐड कर देना पॉइंट टू जीरो, ठीक है। और एनपीवी, एक्सपेक्टेड एनपीवी पॉजिटिव है तो हमें प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए, खत्म। इसमें बहुत टाइम लगा दिया।
ठीक है जी। अब बात करते हैं डिसीजन ट्री की। बढ़ रहे हैं आगे हम लोग, और डिसीजन ट्री इस ट्री के माध्यम से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। हालांकि ये आपको याद तो होगा, पर मान के चलूं कि आपको याद नहीं है तो क्या करेंगे। ये होता है चांस नोट, नहीं डिसीजन नोट, और जो सर्कल बनाया जाता ना इसको बोला जाता है चांस नोट। चांस डिसीजन मतलब इस पॉइंट पे हमको डिसीजन लेना है कि ये करे कि ये करे। चांस नोट क्या होता है, क्या प्रोबेबिलिटी है, ये भी हो सकता है, ये भी समझा रहा हूं। मतलब सर सर्कल है आईसीएआई के हिसाब से, जहां सर्कल होता है ना उसको बोला जाता है चांस नोट, और जहां स्क्वायर होता है उसको बोलते हैं डिसीजन नोट। अब समझने की कोशिश करना डिसीजन कैसे लेना। सर ये है डिसीजन वन, यस, और डिसीजन वन में हमने डिसाइड किया, प्लीज ये एग्जांपल इंपॉर्टेंट है, इसके बिना डिसीजन ट्री नहीं हो पाए, कि सर सीए करना है कि बीकॉम करना है। तो सीए करने के लिए भी पैसा लगेगा और बीकॉम करने के लिए भी पैसा लगेगा। यस, सीए करने के लिए पाँच लाख रुपए लगेगा, मतलब पैसा जाएगा, और बीकॉम करने के लिए थोड़ा कम पैसा लगेगा, तीन लाख रुपए लगेगा, ऐसा हमारा मानना है। ठीक है, ओके सर, अगर बीकॉम कर लेते हैं तो क्या होगा? बीकॉम कर लिया तो सर जॉब लगेगा कि नहीं? तो मैं कह रहा हूं चलो जॉब लगेगा, और हमारा मानना है कि आप एक लाख रुपए पर एनम कमाओगे और जिंदगी भर यही कमाओगे, एक लाख रुपए पर एनम, और डिस्काउंटिंग रेट कितना है, ट्वेंटी परसेंट। अगर आप क्या करते हो, बीकॉम कर, ठीक है, बीकॉम हो ही जाएगा, और बीकॉम होगा तो एक लाख रुपए लगा कितना रहे हो, तीन लाख, कमाओगे कितना, एक लाख रुपए per annum perpetual, discounting rate है ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट करके बताओ एक lakh divided by twenty percent, sir पांच लाख है present value of cash in, और तीन लाख रुपए लगा रहे तो बताओ एनपीवी कितना आ गया, सर दो लाख रुपए एनपीवी। यहां तक ठीक है। अब सवाल है सीए करना है, सीए करने में कितना जा रहा है, पांच लाख। हमें क्या डिसाइड करना है, हमें ये डिसाइड करना है कि हमें बीकॉम करना है कि सीए। फाइनल हुआ कि बीकॉम करेंगे तो इतना कमा लेंगे, बच जाएगा एक्स्ट्रा, चलो सीए करेंगे, सीए में पैसा भी ज्यादा लग रहा है पांच लाख। अब सीए में दिक्कत है चांस, क्या लगता है पास हो गए कि फेल हो गए? पास होने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सेवन, फेल भी हो सकते हैं, और हमारे फेल होने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री। ठीक है, ये मन से लिखा। चलो पास हो गए, सबसे पहले पास हो गए तो क्या करेंगे देख ले कि हाँ सर पास हो गए, चलो मान लो पास हो गए, तो अब डिसीजन फिर आ गया एक, इसको बोलते हैं डिसीजन नोट। क्या डिसीजन है? डिसीजन ये है कि हमें ऑफिस खोलना है कि टीचिंग करना है।
ऑफिस खोलने जाओगे तो हमारा मानना है कि पैसा लगेगा कितना, छह लाख। प्लीज इंपॉर्टेंट है ये छह लाख, ओके। और ऑफिस खोलोगे छह लाख रुपए लगेगा तो सर प्रैक्टिस चलेगी? हाँ जी चलेगी। और हमारा मानना है कि साढ़े चार लाख रुपए पर एनम आएगा परपेचुअल। ये हम यहाँ बैठ के अनुमान लगा रहे हैं, हम वहाँ पहुँचे नहीं है, हम यहाँ बैठ के सोच रहे हैं कि यार अगर हम सीए करेंगे तो पास होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, पास हो जाएँगे तो ऑफिस खोलेंगे। अभी से सोच रहे हैं क्या क्या हो सकता है। और सर अगर हम ऑफिस खोलोगे तो हमें को साढ़े चार लाख रुपए पर एनम आएगा। अगर हम टीचिंग करते तो क्या होगा सर, उसमें भी तो पैसा लगेगा। हाँ पैसा सीए की प्रैक्टिस में भी लगेगा, टीचिंग में थोड़ा कम इन्वेस्टमेंट है, और मेरा मानना है कि टीचिंग में पांच लाख रुपया लगेगा इन्वेस्टमेंट, और कैश इनफ्लो आएगा चार लाख पांच हजार पर एनम परपेचुअल। ठीक है, यहां तक ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको प्रॉब्लम बता रहा हूं, फिर मैं आपसे पूछूंगा क्या करना। सर मान लो फेल हो गए तो, फेल हो गए तो फिर डिसीजन ले लेंगे, या तो कुछ नहीं करे या तो चलो बीकॉम ही कर लेते हैं। अगर बीकॉम करोगे तो कितना लगेगा, तीन लाख रुपए। पर अब पैसा उतना ही लगेगा यार, पहले अटेम्प्ट पहली बार में उस समय तो एज निकल चुकी होगी, तो हमारा मानना है कि पचास हजार रुपए पर एनम मिलेगा पर पेज। ओके ठीक है, अब हम लोग तैयार हैं डिसीजन के। हाँ सर पूछिए। पहला क्वेश्चन, हमें सीए करना चाहिए कि बीकॉम? डिसीजन ट्री कभी भी बैकवर्ड कैलकुलेशन से होगी, लास्ट का पहले सोचते। यस सर, हम यहाँ इस डिसीजन पे देखते। सर ऑफिस खोले कि टीचिंग करें? सर ऑफिस खोलेंगे तो छः लाख रुपए लगेगा, पर चार लाख पचास हजार आएगा per annum perpetual, discounting rate twenty percent है, तो क्या एनपीवी निकल सकता है? चार लाख पचास हजार divided by twenty percent minus छः लाख, तो सोलह लाख पचास। और सर अगर हम टीचिंग करें तो चार लाख पाँच हजार divided by twenty percent minus पाँच लाख, पंद्रह लाख पच्चीस हजार। तो पंद्रह लाख पच्चीस हजार अच्छा है कि सोलह लाख पचास? सर सोलह लाख पचास हजार। तो यहाँ से डिसीजन, अगर सीए बन गए, भगवान ना करे सीए बन गए तो भैया प्यार से ऑफिस खोलेंगे, टीचिंग नहीं करेंगे और हम कमाएंगे। एनपीवी कितना आ गया, सोलह लाख पचास हजार। ठीक, ओके, सीए बन गया तो सोलह लाख पचास हजार कोई रोक नहीं सकता, पर सीए बनने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट सेवन। तो चलो अगर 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 बुरा फेल हो गया तो क्या होगा? सर फेल हो गया तो हम या तो हम कुछ नहीं करेंगे, कुछ पैसा ना तो लगेगा ना तो आएगा, या तो हम बीकॉम करेंगे, बीकॉम करेंगे तो तीन लाख रुपए आएगा, तीन लाख रुपए लगेगा, पचास हजार रुपए परपेचुअल आएगा, तो पचास हजार divided by twenty percent minus तीन लाख। सर यहाँ तो लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, पचास हजार का लॉस हो रहा है, तो भैया अगर भगवान ना करे फेल हो गए तो हम ना खाली बैठे रहेंगे सर, नहीं करना अभी कॉम सर, एग्जाम्पल अच्छा नहीं है, मत होने दो, समझ लो यार, फिर तो हम खाली बैठे रहेंगे सर, जीरो अच्छा है हमारे लिए। It means मैं क्या कहना चाहता हूँ, which ever is higher, काम वो करो जिसमें ज्यादा कमाई। तो फाइनली एनपीवी क्या आएगा यहाँ, जी। पास भी हो सकते हैं सीए, सोलह पचास कमाओगे और फेल हो गया तो जीरो। सोलह पचास कमाने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट सेवन और जीरो कमाने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री, तो मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया ग्यारह लाख पचपन हजार। इसका नाम है सर, इसको एनपीवी बोल सकते हैं कि बोल सकते हो एक्सपेक्टेड एनपीवी, पर इसको हमारे Capital Budgeting में एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू बोला, EMV, expected monetary value. Okay, और सर ये आ गया ग्यारह लाख पचपन हजार। अगर हम सीए करते हैं तो ग्यारह लाख, पर सीए करने के लिए पैसा कितना जा रहा है, पांच लाख। अगर हम बीकॉम करते हैं तो पैसा कितना जा रहा है, तीन लाख, आएगा कितना, पांच लाख। समझ गए ना क्या है सर। एनपीवी निकाल सकते, इसमें भी एनपीवी, इसका तो एनपीवी दो लाख है, इसका एनपीवी निकाल लीजिए, और जिसमें एनपीवी अच्छा है, नो डाउट सीएमई अच्छा, तो हम सीए करेंगे, खत्म। यही है डिसीजन ट्री। ये जो मैंने बोला है ना वो पैराग्राफ में लिख के देगा आपको, ये बनाना पड़ेगा, और ये बना लिया तो बन गया क्वेश्चन। बस प्रॉपर प्रेजेंटेशन से बताना। It mean सबसे पहले डिसीजन कहाँ लिया गया सर, सबसे पहले डिसीजन यहां से बैक कैलकुलेशन से होगा, डिसीजन टू बैक कैलकुलेशन से ही होगा सारा काम। ओके, तो डिसीजन टू में क्या था, ऑफिस या टीचिंग, ये किया था सोलह पचास पंद्रह पच्चीस, जो भी हायर हो। तो इस पॉइंट पे हुआ कि यार हम क्या करें, हम ऑफिस खोले ज्यादा अच्छा है। नोड थ्री मतलब सर इस बात की, या तो कुछ ना करे तो बीकॉम करे, बीकॉम में तो पचास हजार का लॉस है, कुछ ना करो तो ज्यादा अच्छा है, तो कुछ ना, do nothing is better, ठीक है। ओके, फिर लास्ट पॉइंट, फिर एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू निकाला ग्यारह पचपन, और सीए में एनपीवी और बीकॉम में एनपीवी निकालो, और एनपीवी इसमें ज्यादा है तो हमें सीए करना चाहिए। ठीक है सर, मजा आया। एक इलस्ट्रेशन है, प्लीज रिक्वेस्ट हाथ जोड़ के करके जाना। ओके पढ़े जल्दी से। L N R limited wishes to develop new virus cleaner software. Cost of project कितना है सर? दो लाख चालीस हजार। आज दो लाख चालीस हजार लगाएंगे।
Presently the chances of the product being successful, successful होने के चांस है 50% और अनसक्सेसफुल होने के चांस है, मतलब डिसीजन 1 ये है कि सॉफ्टवेयर को टेस्ट करे कि नहीं करे। टेस्ट करोगे तो 2,40,000, टेस्ट नहीं करोगे तो जीरो, ठीक है, जीरो। अब टेस्ट करोगे या तो सक्सेस होगा या तो फेल होगा। सक्सेस होने के चांस है 0.5 और फेल होने के चांसेस है 0.2। चलो सक्सेस हो गया तो अब वो बताएगा सक्सेस हो गया तो क्या होगा। अगर सक्सेस हो जाता है तो हमें 20 लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे, मतलब ये इन्वेस्टमेंट हो गया मार्केटिंग वगैरह के। पर अगर खर्च करोगे तो 4 लाख रुपए आएगा। अगर सक्सेस हो गया तो इन्वेस्टमेंट है 20 लाख, हर साल कितना आएगा 4 लाख पर एनम परपेचुअल। या तो फिर इन्वेस्टमेंट ही मत करो, छोड़ दो। अगर फेल हो गया तो भी इन्वेस्टमेंट पॉसिबल है, ऐसा लिखा है। अब तक कमर्शियल प्रोजेक्ट फेल तो भी आप 12 लाख छोटा सा पैसा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, हर साल आएगा 1 लाख। 12 लाख खर्च करो, हर साल आएगा 1 लाख पर। या तो फिर एक काम करो, इन्वेस्टमेंट मत करो, जैसा है वह तो ये आप बना हमारा डिसीजन ट्री। स्टार्ट कहाँ से करोगे सर? डिसीजन ये या ये, 4 lakh divided by discounting rate दिया होगा। Yes sir, decision 2, D two sir. 4 lakh divided by 10% minus 20 lakh, तो एनपीवी कितना आ गया 20 लाख, और कुछ नहीं करते तो जीरो। तो सर हमारे लिए इन्वेस्टमेंट इज बेटर। अब किस बात की बात करें सर, यहाँ की डिसीजन 3, इन्वेस्टमेंट 12 लाख, अगर इन्वेस्टमेंट करें तो दस से वन लाख दो लाख का लॉस है, अगर कुछ नहीं करे तो जीरो, तो नो इन्वेस्टमेंट इज बेटर। तो एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू निकाल सकते हैं, या सर 20 लाख इंटू प्रोबेबिलिटी और जीरो इंटू प्रोबेबिलिटी 10 लाख। तो सवाल ये है कि बताओ यहाँ कितना sir 10 lakh expected monetary value, और यहाँ कितना जीरो, 10 लाख लगाकर दो चालीस लगाकर 10 लाख आ रहा है, तो 7,60,000 का फायदा है, और यहाँ जीरो, तो sir testing is better. Simple question था सर। तो ये खत्म हुआ हमारा डिसीजन ट्री। अब बात करते हैं रिप्लेसमेंट, ठीक, रिप्लेसमेंट डिसीजन। चलो जी, रिप्लेसमेंट डिसीजन मैंने आपको से पहले भी कहा था कि मुझे समझ में नहीं आता है कि आईसीएआई ने फाइनल में डाला ही क्यों, और सीए इंटर से हटाया भी नहीं, तो ये इंटर में भी है फाइनल में भी, और लगभग सारे क्वेश्चंस मैं इंटर में भी करवाता हूँ।
ओके, एग्जाम्पल से मैं बात ही नहीं करूंगा क्योंकि इसमें एग्जाम्पल वाली कोई बात ही नहीं, ठीक है। सीधा क्वेश्चन से बना रहा हूं और सिर्फ क्वेश्चन ही बनाऊंगा, समझने वाली कुछ ज्यादा बात है नहीं। रिप्लेसमेंट में होता क्या है, कुछ नहीं भाई, सी एंटर से पढ़ते हैं। एक मशीनरी हम बेच दे रहे हैं एग्जिस्टिंग मशीन, और उसके बदले में हम न्यू मशीन खरीद रहे हैं, क्यों, कुछ फायदा होगा, देखते हैं। तो सबसे पहले बात हो रही क्वेश्चन नंबर 11, और क्या AFM में है? यस, हमारे मॉड्यूल में इलस्ट्रेशन नंबर 12 है। कोशिश बस यही है कि मॉड्यूल के सारे क्वेश्चंस कवर्ड हो जाए। पढ़े, लिखा है company named Robi Cubes decided to replace the existing computer system. Cost कितना? ओरिजिनल कॉस्ट है 25,000, ओरिजिनल कॉस्ट है 25,000। कोई मशीन पहले खरीदी थी 25,000, 5 साल पहले, ठीक। और अभी मार्केट में बेचोगे तो कितने की बिक जाएगी? 5,000 की। 5 साल पहले 25,000 की खरीदी थी, अभी मार्केट में बेचोगे तो 5,000 की बिक जाएगी। और depreciation of old system total life कितना दिया है? 10 साल। और सेल्वेज वैल्यू कितना था? नील। तो सर बेच दो ना यार, 5 की तो बिकेगी। हाँ, अभी भी 5 साल चल चुके, 5 साल हो चुका है, जरा सोच के बताना। पचास हजार, पच्चीस हजार की मशीनरी थी, 1 2 3 4 5 साल हो चुका, 5 साल बाकी है, अभी बुक वैल्यू कितनी बचेगी? डेप्रिसिएशन का मेथड एस एल है। तो सर हर साल 2500, 2500, 2500, 2500, 2500, it means अभी जो बुक वैल्यू बचेगी इसकी वो कितनी बचेगी सर? वो बचेगी 12,500। बेच कितने में रहे हो सर? 5,000 में। कैपिटल गेन का चक्कर आएगा, वो देख लेंगे। न्यू मशीन खरीदोगे तो कितने की सर? 50,000 की है न्यू मशीन, ठीक है। और सेल्वेज आज से पांच, पांच साल लाइफ है, और बेचोगे तो कितने की बिकेगी? 1,000 की। और सर इससे फायदा क्या है न्यू मशीन? इससे बोले दो फायदे हैं, एक तो 5,000 रुपए का सेविंग्स होगा हर साल, और उसके अलावा सेल्स भी 10% से बढ़ जाएगा, ठीक है। और अभी कितना है? 10 लाख, ठीक है। सेविंग्स भी हो रहा है कॉस्ट में और सेल्स भी बढ़ रहा है, ठीक है, ये फायदा है। ओके, सबसे पहला ये है कि अगर हम ओल्ड मशीन को आज बेचते हैं तो पैसा आएगा, कितना आएगा? सर 5,000 रुपये आएगा। पर बुक वैल्यू ओल्ड मशीन की है आज 12,500, तो सर हमारा कैपिटल लॉस होगा और कैपिटल लॉस पे टैक्स सेविंग्स होगा। तो सर ओल्ड मशीन बेचने से हमें 5,000 तो ये मिलेगा और 2250 का टैक्स सेविंग्स भी हो जाएगा। तो टोटल मिलाकर हमें 7250 मिलेगा। किससे? Old machine.
फायदा क्या है भाई? फायदा ये है कि कॉस्ट बचेगा, मटेरियल कॉस्ट वगैरह जो भी लगता है, और इसके अलावा सेल्स भी बढ़ जाएगा। तो टोटल पंद्रह हजार का मेरा इंक्रीमेंटल सीएफबीटी बोलते हैं, एक्स्ट्रा। ओके, इसमें से माइनस कर देंगे इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन। इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन मतलब depreciation of new minus depreciation of old, depreciation of new minus depreciation of old सात हजार तीन सौ। टैक्स आ गया तो सर आ, ये पंद्रह हजार ये में से दो हजार तीन सौ, तो सर बारह हजार छः सौ नब्बे का हर साल एक्स्ट्रा फायदा। कितने साल तक? पाँच साल तक। वही किया होगा, सजा कर किया, ठीक है। कितना जाएगा न्यू मशीन खरीदने से? सर पचास हजार। ओल्ड मशीन बेचने पे सेवन टू फाइव जीरो आएगा, तो एक्स्ट्रा कितना जाएगा? Four two seven five zero. फायदा क्या है सर? फायदा सी एफ बी टी कितने साल तक? पाँच साल तक, फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया। और न्यू मशीन को हम पाँच साल बाद बेचेंगे तो एक हज़ार का बिकेगा, सिक्स टू वन, ये भी तो मिलेगा। और देखेंगे एनपीवी क्या पॉजिटिव है, पॉजिटिव है तो एक्सेप्ट कर लेंगे। ये इंटर का था इसलिए ज़्यादा इस पे मुझे समझाना है। ये भी सी इंटर का ही क्वेश्चन है, ठीक है। पर क्या हमारे बुक में है? यस, टी वाई के ट्वेंटी थ्री। मैं चाहूँ तो ऐसा बोल सकता था, ठीक है यार सी इंटर वाला तो संभाल लोगे आप, करवा लेता हूँ यार, फिर क्यों अलग से करे, यही सब कुछ कर लेना, खत्म। सर हमारी बुक का क्वेश्चन नंबर फाइव होगा शायद, पढ़े जी। लिखा है कंपनी के पास एक ओल्ड मशीन है जिसकी बुक वैल्यू ऑलरेडी जीरो, ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है सर। ओल्ड मशीन है जिसकी बुक वैल्यू जीरो है, और सर अगर हम ओल्ड मशीन को आगे चलाते भी हैं तो डेप्रिसिएशन कुछ लगेगा ही नहीं, ओल्ड मशीन का डेप्रिसिएशन है ही नहीं, वो तो जीरो हो जाएगा। आज कितने में बेचा जा सकता सर? उस मशीन को हम पचास हजार रुपए में बेच सकते हैं। किसकी बात हो रही है? Old. Okay sir, book value old machine को बेचेंगे पचास हजार में, बुक वैल्यू जीरो, तो सर कैपिटल गेन होगा, वो देख लेंगे। बोले बदले में क्या कर सकते? बोले बदले में भाई साहब आप दो काम कर सकते हो, क्या? या तो ओल्ड मशीन को बेचो मत, उसे क्या कर लीजिए, अपग्रेड। और अगर अपग्रेड करते हो तो दस लाख रुपए लगेगा, दस लाख रुपए लगेगा अपग्रेड करने में। फायदा क्या है भाई? फायदा यहाँ दिया हुआ है।
एग्जिस्टिंग मशीन से इतना कमाते, अपग्रेड मशीन से इतना कमाएंगे, वो बाद में डिस्कस करूंगा। दूसरा, अपग्रेड ना करके रिप्लेस कर दो, नहीं ही खरीद लो ना यार, क्यों इसमें ओवरहॉलिंग वगैरह कर, नहीं खरीद लो। तो आप नहीं खरीदेंगे तो 20 लाख रुपए तो न्यू का लगेगा और इंस्टॉलेशन कॉस्ट लगेगा 50,000। ओल्ड कितने की बिकेगी? 50,000। क्यों अपग्रेड नहीं करवा रहे, क्यों न्यू खरीद रहे हो? सीधा 10 लाख एक्स्ट्रा खर्चा है ना। The expected after tax profit, sir ये पैट दे रखा है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, और पैट दे दिया है तो उसमें डेप्रिसिएशन एड बैक करते हैं तो सी एफ ए टी आता है, ये आपको पता है। सर ओल्ड मशीन में तो डेप्रिसिएशन जीरो है तो इसका पैट ही तो सी एफ ए टी आ जाएगा। हाँ, लेकिन जो अपग्रेडेड मशीन है पैट है, क्योंकि 10 लाख का खर्चा तो डेप्रिसिएशन होगा पक्का, मेजर रिपेयर है डेप्रिसिएशन तो हो जाएगा, डेप्रिसिएशन निकलेगा तो डेप्रिसिएशन एड बैक कर देंगे, ठीक है। टैक्स का रेट कितना है? 40%। और मेथड कौन सा है? एस एल एम मेथड, और डिस्काउंटिंग रेट कितना है? 15%। बताओ क्या करें? तो सबसे पहले हमारे पास दो ऑप्शन है, अपग्रेड का कंपैरिजन एग्जिस्टिंग से करेंगे, फिर न्यू का भी कंपैरिजन एग्जिस्टिंग से। तैयार हो? सबसे पहले अगर हम मशीन को अपग्रेड करते हैं तो कितना आएगा? तो मैंने ये लिखा पैट, पर हमें लेना क्या होता है? सी एफ ए टी। तो मैंने इसमें डेप्रिसिएशन एड बैक कर दिया, 10 लाख डिवाइडेड बाय 5। सी एफ ए टी आ गया किसका? ये अपग्रेड करने पे, और अपग्रेड नहीं करते तो ये पैट ही सी एफ ए टी है। उसकी वजह क्या है सर? उसकी वजह डेप्रिसिएशन लगेगा नहीं आगे, तो ये आ गया। इन दोनों का difference incremental C F A T present value factor से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ गया। और मशीन खरीदने में कितना लगेगा? 10 लाख। सर ओल्ड मशीन को बेच रहे नहीं है तो फिर बात ही खत्म, एनपीवी नेगेटिव है तो अपग्रेड करने का फायदा नहीं। सर सुनो ना, न्यू खरीद लेते, तो न्यू का दिया ही हुआ है, वैसी टेबल फिर से बना रहा है। पैट है 20,50,000 डिवाइडेड बाय 5, ये आ गया सी एफ ए टी न्यू का, सी एफ ए टी ओल्ड का माइनस कर दिया, फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया। अब सवाल है पैसा कितना जा रहा है? सर पैसा जा रहा है टोटल मिलाकर 20,50,000 भाई साहब, लेकिन ओल्ड मशीन को भी तो बेचेंगे, बेचने से 50,000 मिलेगा, लेकिन बुक वैल्यू जीरो हो गया तो इस पर टैक्स लगेगा तो 30,000 मिलेगा। तो सर पचास लाख, बीस लाख पचास हजार में से 30,000 तो हमें ओल्ड मशीन को बेचने से मिल जाएगा, तो एक्चुअल में मेरा पैसा कितना जा रहा है? 20,20,000। तो ये भी एनपीवी क्या क्या नेगेटिव। न्यू मशीन खरीदते हो तो भी एनपीवी नेगेटिव, अपग्रेड करवाते हो तो भी एनपीवी नेगेटिव, तो जैसा चल रहा है चलने दो भैया, ज़्यादा दिमाग मत चलाओ। ओके सर, अच्छा क्वेश्चन था।
सर ये क्वेश्चन भी है कि हाँ ये है T Y K twenty four, T Y K twenty four. Company X, एक, एक, एक सिंपल सी बात पूछ रहा हूँ, बच्चे ना बिल्कुल पागल हो गए, अजीब अजीब सी बात करते हैं। मैं आपसे एक बात पूछ रहा हूँ, जवाब देना। यस सर, अगर मैं कहता हूँ, मैं बिल्कुल ध्यान से समझना, अगर मैं, हाँ, अगर मैं रेंट देता हूँ हर साल का बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार, पाँच साल तक, सर आपका एक्सपेंसेस है, हाँ पैसा जा रहा है हर साल बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार पर एनम, कितने साल तक? पाँच साल तक। डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट, तो क्या present value of cash outflow निकाल सकते हो? Yes sir, one divided one point one zero, एक दो तीन चार पाँच जी टी, तो सर ये आ गया three point seven nine one, तो बीस हजार into three point seven one, answer आ गया seven five eight two zero. कोई दिक्कत है? नहीं सर। ये क्या समझाना स्टार्ट किया, मैं बता रहा हूँ ना, इतना डाउट आ रहा बच्चों का, विश्वास नहीं हो रहा, ऐसे कैसे हो सकता है। अब मेरे पास है तो नहीं है टाइम, जो टाइम है उसी में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। बीस हजार क्या है सर? कैश आउटफ्लो कितने साल? हर साल बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार into three point seven nine one, तो बोलो कितना आ गया सर? पचहत्तर हजार आठ सौ बीस। पचहत्तर हजार आठ सौ बीस है क्या? Seven five eight two zero है क्या सर? जो पैसा जा रहा है हर साल उसका प्रेजेंट वैल्यू। तो बस मैं आपसे बोल रहा हूं कि कितनी बेवकूफी वाली बात है, हर साल ये नहीं दिया मैंने, ये एक्स दे दिया और ये और ये नहीं दे दिया, मैंने आपको जो पैसा हर साल जा रहा है वो नहीं दिया, लेकिन आपको उसका प्रेजेंट वैल्यू दे दिया और आपको फैक्टर दे दिया, तो क्या आप हर साल कितना ये निकाल सकते हो क्या? हाँ sir, seven five eight two zero divided by three point seven nine one, yes, इसको क्या बोलते हैं? जो निकलेगा, निकलेगा कितना? बीस हजार ही निकलेगा। इसको क्या बोलेंगे सर? इसको बोलेंगे हर साल का cash outflow, annual cash outflow, या फिर equivalent, equal annual cash outflow. Equal निकाला आपने बीस हजार, बीस हजार, अगर पहले साल बीस हजार था फिर तीस हजार, ऐसा कुछ भी होता तो भी मैं इक्वल डिवाइड करके ही निकालता ना यार। बच्चों का कहना है सर इसको फैक्टर से क्यों डिवाइड करेंगे, क्यों नहीं करेंगे यार। अब मैं उतना ज्यादा लेक्चर दे नहीं सकता, काम की बात करता हूँ। यस।
काम की बात यह है, टी वाई के ट्वेंटी फोर कंपनी एक्स, ठीक है, बोले कंपनी एक्स को मशीन ए और मशीन बी दोनों में से कोई एक मशीन चूज करना है। सीए इंटर का क्वेश्चन है, यहाँ डाल के रखा, ठीक है, सब सेम है। मशीन ए में पैसा कितना लगेगा, एक लाख पचास हजार तीन साल तक, और हर साल कितने का खर्चा आएगा, चालीस हजार, चालीस हजार, चालीस हजार। मशीन बी थोड़ी सी सस्ती है, एक लाख रुपए लगेगा, पर उसकी लाइफ है दो साल, इसकी लाइफ कितनी है, तीन साल, ठीक है, और हर साल कितना जाएगा, साठ हजार, साठ हजार। डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना है, टेन परसेंट, ठीक है। तो क्या किया मैंने, मैंने किया एक लाख पचास हजार जा रहा है पैसा, और हर साल चालीस हजार जाएगा, कितने साल तक, तीन साल तक। तो मैंने निकाला टोटल मिलाकर कितना पैसा जा रहा है, और यहाँ भी क्या निकाला टोटल, सॉरी, और मशीन बी में टोटल मिलाकर कितना जा रहा है सर, दो लाख चार हजार एक सौ। सवाल ये है कि ये कितने साल में जा रहा है, तीन साल, और ये कितने साल में जा रहा है, दो साल। तो कंपैरिजन कैसे करोगे, लाइफ डिस्पैरिटी है, लाइफ अलग अलग है। और सीए इंटर में पढ़ा है, अगर लाइफ अलग अलग है तो equal, equal cash flow, annual cash flow निकाल लेते हैं, और एनुअल कैश फ्लो निकालते हो तो डिवाइड करते हो फैक्टर से। बहुत ज्यादा डिटेल नहीं समझाऊँगा भाई, टाइम ही नहीं है। तो ऑन एन एवरेज एनुअल इतना, और इसमें एनुअल कितना है, इसमें एनुअल इतना, equivalent annual, equivalent annual cash outflow बोल सकते हो। तो बोला इसमें कम है, इसमें कम है, तो ये एक्सेप्ट। सवाल है सीए इंटर में पढ़ा रखा है, जब भी लाइफ अलग अलग हो तो आप decision equivalent annual cash outflow या एनपीवी के बेसिस पे, और वो कैसे करते सर, फैक्टर से डिवाइड कर देते हो। थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर, समझ में आ गया तो ठीक, नहीं तो मेन क्लास देख लेना, उसमें भी नहीं समझे, इंटर की क्लास देखना भाई। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री कट कर दो, नहीं करना। रिप्लेसमेंट के विषय में कहानी बताया, कहानी आपके काम की है। क्वेश्चन नंबर नाइन अच्छा क्वेश्चन है, टी वाई के ट्वेंटी सिक्स AFM का मॉड्यूल, हमारी बुक का है क्वेश्चन नंबर देखें, बोले a machine is used on a production line must be replaced at least every four years. ये क्वेश्चन है ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट साइकिल का, ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट साइकिल।
और सर ये क्या कहना चाहता था, ये बस ये, ये कहना चाहता था क्वेश्चन, या एक कॉन्सेप्ट होता ना यार, यार हम, हमको ना यार कार लगते रहती है, हम सोच रहे हैं कार खरीद लेते हैं, वैसे तो पाँच साल से चार साल से, मान लो चार साल से ऊपर कार नहीं चलेगी, तो हम सोचते हैं यार एक साल चलाते हैं फिर रिप्लेस कर देते, फिर एक साल चलाएँगे फिर रिप्लेस कर देंगे, फिर एक साल चलाएँगे फिर रिप्लेस कर देंगे। नई कार है तो एक साल चलाकर रिप्लेस करेंगे तो ज़्यादा में बिक जाएगी, सैल्वेज भी ज़्यादा मिलेगी। दूसरा, क्योंकि एक ही साल में रिप्लेस कर रहे हैं तो मेंटेनेंस वेंटेनेंस भी नहीं लगेगा, इंश्योरेंस नहीं लगेगा, जो खरीदे वो इंश्योरेंस करवाए। ये तो हर दो दो साल में रिप्लेस करेंगे, हर दो दो साल में रिप्लेस करेंगे, मतलब दो साल चलाएँगे फिर बेचेंगे फिर दो साल, उसमें एक दिक्कत है, जब दो साल बाद बेचोगे तो यार, अ, पैसा भी कम मिलेगा बेचने पे, यस सर। और दूसरा क्योंकि इंश्योरेंस लग जाएगा अगले साल, अगले साल मेंटेनेंस, तीसरा हर तीन तीन साल में रिप्लेस करे, या फिर कार की लाइफ चार साल है ना, तो चार साल चलाए फिर रिप्लेस करे, फिर चार साल चलाए फिर रिप्लेस करे। सवाल ये कि हर एक साल में रिप्लेस करना चाहिए कि हर दो दो साल में रिप्लेस करना चाहिए कि हर तीन तीन साल में करना चाहिए कि हर चार चार साल में करना चाहिए, ऐसे ही वाला क्वेश्चन है। तो सर चलो करके देखते हैं ना, मान लो एक साल में ही पैसा, एक साल ही रखते तो पैसा कितना जाएगा सर, दो साल रखते तो पैसा कितना जाएगा, तीन साल रखते तो पैसा कितना जाएगा, चार साल रखते तो पैसा कितना जाएगा, करके देखते हैं। एक साल ही रखते हैं तो, तो सर खरीदेंगे तो आज ही। तो एक मैं क्या सोच रहा हूं प्लीज समझ नहीं, अगर मैं एक साल ही रखता हूं तो पैसा कितना जाएगा, अगर मैं कार को दो साल रखता हूं तो पैसा कितना जाएगा, ठीक है। तो मैंने टेबल में बना दिया, और टेबल में कैसे बनाया हूं, अगर एक साल ही रखता हूं तो पैसा कितना जाएगा, दिख रहा होगा आपको। अगर मैं हर एक साल ही रखता हूं, या मैं दो साल होल्ड करके रखता हूं, या मैं तीन साल होल्ड करके रखता हूं, या मैं चार साल होल्ड करके रखता हूं। आज खरीद रहा हूं मान लो, तो आज तो भैया साठ हजार ही जाएगा, कोई बात नहीं है। दूसरी बात, अगर मैं एक साल रखता हूं तो ऐसा नहीं है कि मेंटेनेंस का खर्चा नहीं आएगा, आएगा। कितना आएगा, सोलह हजार रुपये आएगा। कब आएगा, एज्यूम कर रहा है फर्स्ट ईयर के एंड में, और बेचने पे कितना मिलेगा, थर्टी टू। तो सोलह हजार रुपये फर्स्ट ईयर के एंड में जाएगा और थर्टी टू थाउजेंड मिल जाएगा फर्स्ट ईयर के एंड में। तो ये आ गया मेरा present value of cash out. Sir अगर आप दो साल रखते हो, देख लेते हैं, साठ हजार तो जाएगा, पहले साल का मेंटेनेंस भी जाएगा, पर क्योंकि दो साल रख रहे तो दूसरे साल भी मेंटेनेंस का लगेगा। और किधर गया भाई क्वेश्चन, और दूसरे साल का मेंटेनेंस का कितना लगेगा, चार हजार और लग जाएगा।
नहीं, दूसरे साल का मेंटेनेंस कितना लगेगा? अठारह हजार और रिपेयर भी लगेगा चार हजार, मतलब अठारह और चार टोटल कितना हो गया? तो टोटल मिलेगा बाईस हजार रुपये हो गए। और कि-, बिकेगा कितने में? चौबीस हजार में। तो बाईस हजार ये बिकेगी कितने में? चौबीस हजार। अगर दस तीन साल लगते हैं तो, अगर तीन साल रखते तो साठ हजार भी जाएगा, सोलह हजार भी जाएगा, बाईस हजार भी जाएगा, और तीसरे साल का भी देखना पड़ेगा आपको मेंटेनेंस, और ये सब टोटल मिलाकर कितना जाएगा? अट्ठाईस हजार, और मिलेगा कितना? सोलह हजार। अगर सर चार साल रखते हैं तो ये सब कहानी, तो सर पैसा कितना जाएगा टोटल में? अगर एक साल रखते हैं तो ये, अगर दो साल रखते हैं तो ये, अगर तीन साल रखते हैं तो ये, अगर चार साल रखते हैं तो ये। तो यार सबसे ज्यादा पैसा कब लग रहा है? अगर मैं चार चार साल रख के, पर प्रॉब्लम क्या है, ये एक साल का ही खर्चा है, ये दो साल का, ये तीन साल का, ये चार साल का है। तो यार आप कंपैरिजन कैसे कर सकते हो? तो इक्वल निकालना पड़ेगा, इक्विवेलेंट, और इक्विवेलेंट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? डिवाइड। क्यों ये मैं नहीं समझा सकता, वो समझा चुका हूं। बोलो सबसे कम खर्च किसमें हो रहा है? सर यहां सबसे कम खर्च हो रहा है, तो replacement is third year is better. ठीक है, हाँ बोलो। वाह सर अच्छा क्वेश्चन है वैसे। सर हम अलग-अलग कर सकते हैं कि मतलब पहले एवरी वन ईयर का अलग इस टेबल में नहीं डालते, वन ईयर का अलग करते, टू ईयर का कर लेना, वैसे भी कर सकते। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्या ये इलस्ट्रेशन थर्टीन है? सेम ही क्वेश्चन है। पैसा कितना लगाना है टैक्सी में? चार लाख। लाइफ कितनी है? तीन साल। और आपको क्या करना है? ऑपरेटिंग रिप्लेसमेंट पीरियड, मतलब एक साल ही या दो साल या तीन साल, एक साल ही रखना है कि दो साल रखोगे, दो साल रखोगे तो ये भी लगेगा, ये भी लगेगा, तीन साल रखोगे ये भी लगेगा, ये भी लगेगा, ये भी लगेगा और ये आएगा। मेरे ख्याल से कर लोगे इसको। ये होमवर्क है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर टेन है टी वाई के ट्वेंटी सेवन पर, प्लीज इसे कर लेना। यहाँ मेरे पास सॉल्यूशन नहीं है, पर क्वेश्चन अच्छा था, भले ही मैंने होमवर्क दिया था लेकिन मैंने बाद में आपके साथ डिस्कशन कर लिया था, तो ये क्वेश्चन अच्छा है, प्लीज कर लो। ओके, क्वेश्चन नंबर एट, टी वाई के ट्वेंटी फाइव, क्वेश्चन नंबर एट देखिए सर, कंपनी वाई, ये क्वेश्चन में बच्चों का डाउट भी आया था, लिखा हुआ है Company Y as an elderly machine that is expected to net cash flow. Old machine रखी हुई है और उम्मीद है कि आने वाले साल में हम उस पर चालीस हजार कमा लेंगे। ये ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन नहीं है। उसमें जो पहले पढ़ रहे थे उसमें आपके पास कुछ नहीं था, उसमें ये डिसाइड कर रहे थे कि जो भी खरीद रहे हैं उसको एक साल तक होल्ड करेंगे कि दो साल तक, ये क्वेश्चन अलग है। इसमें ऑलरेडी आपके पास एक मशीन है, ठीक है, और जो मशीन है उसको, उसको ही चलाएँगे तो हमको ऐसा लग रहा है कि पहले आने वाले साल में हम चालीस हजार रुपए कमा लेंगे अगर रखते हैं तो। और चालीस हजार कब कमाएँगे? बोले नेक्स्ट ईयर में चालीस हजार कमा लेंगे, ठीक है। और अभी बेच दोगे तो अस्सी हजार की बिकेगी और एक साल बाद बेचोगे तो सत्तर हजार की बिकेगी, ठीक है। Machine can be replace now, अभी न्यू मशीन कितने की आएगी? एक लाख पचास हजार की, एंड ज्यादा एफिशिएंट है और उससे कितना आएगा? अस्सी हजार। कितने साल तक? तीन साल तक। Company Y, Y wants to know whether it should replace the equipment, अभी रिप्लेस कर दे कि एक साल का वेट करे और फिर रिप्लेस करे, सवाल बस इतना। और डिस्काउंटिंग रेट कितना है? दस परसेंट। रिप्लेस नाउ और रिप्लेस आफ्टर वन ईयर। सर अभी रिप्लेस कर देते, चलो तो अभी रिप्लेस कर देते तो बड़ा सिंपल है, एक लाख पचास हजार जाएगा और बेचने ओल्ड को बेच दोगे तो अस्सी हजार आएगा, that's it. अभी रिप्लेस करो, एक लाख पचास हजार जाएगा और अस्सी हजार आएगा। और फिर तो हमको कोई मतलब ही नहीं है किससे, ओल्ड से। आप इंक्रीमेंटल बेसिस भी, भी कर सकते थे। सर मैं आपसे बोल रहा हूँ एक से तीन साल तक आप अस्सी हजार अस्सी हजार कमाओगे, अस्सी हजार अस्सी हजार अस्सी। पर सर एक साल बाद रिप्लेस करेंगे तो भाई एक पचास की ही आएगी मशीन, पर ओल्ड मशीन सिर्फ सत्तर हजार की बिकेगी क्योंकि एक साल बाद रिप्लेस कर रहा है। हाँ अगर एक साल बाद रिप्लेस कर रहे हैं, सोचते हैं थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल करवाएँ इस क्वेश्चन को, एक साल बाद रिप्लेस कर रहे हैं तो सर ओल्ड मशीन का पैसा तो आएगा चालीस हजार, यस सर पहले साल, और जो अस्सी हजार अस्सी हजार अस्सी हजार तो वो जब खरीदोगे उसके तीन साल तक कमाओगे न्यू मशीन से। तो एनपीवी निकाल लिया ये और ये, बस एक दिक्कत है, ये एनपीवी कितने साल का है सर? ये एनपीवी है टोटल तीन साल का और ये एनपीवी टोटल चार साल का है, पहला साल और आने वाले तीन साल, तो इक्विवेलेंट करना पड़ेगा। ये भगवान कैसा क्वेश्चन, इक्विवेलेंट करना पड़ेगा और इक्विवेलेंट किया होगा मैंने, नहीं किया कि खत्म हो गया। अच्छा आईसीएआई ने ऐसे किया तो हमें ऐसे ही करना है, हालाँकि इससे खुश नहीं हूं मैं, इक्विवेलेंट करना चाहिए, इंस्टीट्यूट ने नहीं किया है तो फिर तो हमको कुछ करना ही नहीं है, ये वाला मशीन हमें खरीद लेना।
बस मैं कुछ नहीं कर सकता, रट्टा करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा। ओके, और ये वाला क्वेश्चन मेरे ख्याल से दिख रहा होगा, टोटल रट्टाबाजी है टोटल। ये क्वेश्चन सीए इंटर में भी है और सीए इंटर वालों को भी मैं रटवाता हूँ। सर आप उस हिसाब से करवाइए ना कि एक्चुअल क्या होना चाहिए, नहीं करवा सकता, नंबर नहीं मिलेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन टोटली गलत है, टोटली सॉल्यूशन इसका गलत है और इंस्टीट्यूट ने ऐसे ही कर दिया। चलो देखिए तो क्या है क्या इसमें, तो ऐसे ही डिसीजन दे देगा कोई भी। सुनना ध्यान से, सुनोगे। अम, सर आपके पास बोर्ड नोट्स नहीं था इसका, मैंने बड़ी मुश्किल से स्क्रीनशॉट लेवल वगैरह लेकर जुगाड़ किया है। टी वाई के ट्वेंटी टू हमारे ए एफ एम मॉड्यूल का है टी वाई के। इसमें हो क्या रहा था सर? इसमें ये हो रहा था, आपके पास सर एग्जिस्टिंग मशीन थी, कलर थोड़ा सा दूसरा ले लेते, एग्जिस्टिंग मशीन थी और उस पर आप खर्च कर रहे थे ओवरहॉलिंग पे, ठीक है, टैक्स अभी लगता नहीं है। रिप्लेसमेंट अगर ओल्ड मशीन को बोले तो नब्बे हज़ार रुपये जाएगा, नब्बे हज़ार रुपये आज जाएगा। नई मशीन खरीदोगे तो नब्बे हज़ार रुपये लगेगा, ठीक। और उसके अलावा मेंटेनेंस का दस हज़ार रुपये लगेगा हर साल, हर साल मेंटेनेंस का दस हज़ार रुपये लगेगा। और कितने साल तक लगेगा सर? आठ साल तक, ठीक है। और इसके अलावा मशीन को बेचोगे बीस हजार रुपये, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत। एंड वुड बी सोल्ड, ठीक है, the existing machine require increasing amount of maintenance. और जो पुरानी मशीन है, अगर हम पुरानी मशीन ही रखते हैं, आज हम नहीं खर-, नहीं खरीदते हैं, तो बोले ध्यान से देखना, अभी तो मेंटेनेंस का जीरो है, बेचोगे ओल्ड मशीन को तो चालीस हजार की बिक जाएगी। लेकिन बोल रहा है कि अगर आप एक साल बाद नई मशीन खरीदते हो, एक साल बाद, तो मेंटेनेंस का कितना लगेगा? दस हजार, और ओल्ड मशीन को बेचोगे तो पच्चीस हजार की ही बिकेगी। तो धीरे धीरे मेंटेनेंस कॉस्ट भी बढ़ते जाएगा, किसका? ओल्ड मशीन का, और ओल्ड मशीन जो बेचने का कॉस्ट है वो कम का बिकते जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है पंद्रह परसेंट और फैक्टर वेक्टर दिया। मैंने कहा कि इस क्वेश्चन को आपको रटना पड़ेगा और मैं रटवाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। सबसे पहले इंस्टीट्यूट ने क्या किया, सबसे पहला इंस्टीट्यूट ने क्या किया, जो न्यू मशीन खरीदेंगे उसका कॉस्ट निकाला, टोटल कैश आउटफ्लो। वो कैसे निकाला, बोले यार नब्बे हजार रुपये ये लगेगा और मेंटेनेंस कॉस्ट का लगेगा ये आठ दस हजार into factor four four eight seven three, और बोले सेल्वेज वैल्यू बीस हजार का बेचोगे तो ये आ गया, ठीक है, पैसा आएगा। तो बोले टोटल मिलाकर आठ साल में मेरे जेब से न्यू मशीन का इतना जाएगा। तो इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट निकाला फैक्टर से डिवाइड करके अट्ठाईस हजार छह सौ, जिसका कोई लॉजिक नहीं।
ठीक है, तो बोल रहा है, तो बोल रहा है सुनो रटवा रहा हूँ भैया। तो उनका कहना कि यार देखो मशीन जो है उसका हर साल का कॉस्ट आ रहा है अट्ठाईस हजार छह सौ, इसको कॉस्ट ऑफ मशीन मान लिया। अब चालू कर दिया अपनी कहानी कि अभी रिप्लेस करेंगे तो पैसा कितना जाएगा। तो सुनो सर, उनका कहना है सर पैसा जाएगा अट्ठाईस हजार छह सौ, कुछ भी बोले एनुअल कॉस्ट निकाल रहे हैं अट्ठाईस हजार छह सौ। कौन सी मशीन से? न्यू। और ओल्ड मशीन को बेचने से कितना जाएगा? बोले चालीस हजार आ जाएगा। तो चा-, आज ही की बात करो सर, चालीस हजार माइनस अट्ठाईस हजार छह सौ, तो सर ग्यारह हजार चार सौ मेरे पास तो बचेगा। इक्विवेलेंट कॉस्ट पॉजिटिव है और कुछ नहीं है यहाँ, ग्यारह हजार चार सौ आज ही बेच दिया। मतलब यार भाई साहब कुछ नहीं करना है, इसको उन्होंने कॉस्ट ऑफ न्यू मशीन माना है। लॉजिक वॉजिक आप मुझे प्लीज़ कोई यूट्यूब पर कमेंट्स में लॉजिक वॉजिक मत बताना, ठीक है? अपने पास रखो लॉजिक, लॉजिक से मैं करवा देता हूँ, आंसर मैच नहीं होगा। आंसर आ जाएगा कि एक साल में रिप्लेस करना कि दो साल में, ऐसा तो आ जाएगा, डिसीजन आ जाएगा कि वही होगा, पर हमारा जो उसने जो किया ना वो दूर दूर तक मैच नहीं होना। अट्ठाईस हजार छह सौ इसको कॉस्ट ऑफ मशीन। सर अगर दो साल में रिप्लेस करते हैं तो कॉस्ट ऑफ मशीन देख लेते हैं। सर दो साल में रिप्लेस करते हो तो अट्ठाईस हजार छह सौ और सर पच्चीस हजार रुपये मिल जाएगा। अट्ठाईस हजार छह सौ लगेगा और पच्चीस हजार बेचने पे अट्ठाईस हजार छह सौ माइनस पच्चीस हजार, सर तीन हजार छह सौ लगेगा हमारी जेब से, यस। और सर दस हजार और लगेगा, वो भी लिया, तीन हजार छह सौ लगेगा और दस हजार लगेगा फर्स्ट ईयर में। सेकेंड ईयर में भी ऐसा कॉस्ट ऑफ मशीन मान लेना अट्ठाईस हजार छह सौ बस। सर फिर कितना लगेगा थर्ड ईयर में? अट्ठाईस हजार छह सौ मशीन में लगेगा, अब पंद्रह हजार का ओल्ड मशीन बेच जाएगा, और कॉस्ट दस हजार और बीस हजार ले लेना, दस हजार फर्स्ट ईयर में, बीस हजार, दस हजार और बीस हजार अगर दो बार दो साल बाद रिप्लेस करे तो सर, अगर तीन साल बाद रिप्लेस करे तो ये, अगर चार साल बाद रिप्लेस करे तो ये, और इक्विवेलेंट भी नहीं किया है तो यार पैसा कब जा, ज्यादा जा रहा है? सर पैसा ज्यादा उधर जा रहा है सर, ये तो पॉजिटिव है, अगर ये पॉजिटिव है तो हमें अभी रिप्लेस कर देना चाहिए कुछ भी, और ये तो पॉजिटिव ही आएगा ना यार। मार लेना, रट्टा मार लेना, इसमें समझाना कुछ नहीं है, बेकार की बात है कि मैं आपको समझाऊं। ओके, अब बचा हर्ट्स एंड हिलियर मॉडल और सिमुलेशन। ओके सर, तो एक वाटर ब्रेक ले रहा हूं अपने लिए, ठीक है सर। हाँ जी, <clears throat> अब बात हो रही है हिलियर मॉडल और हर्ट्स मॉडल।
सर ये हमारे सिलेबस में है क्या? एक्चुअल में है, है क्या? कुछ नहीं भाई, एनपीवी निकालते हैं ना हम लोग, यस, और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते हैं एनपीवी में, हाँ, तो यहाँ भी वही हम करने वाले हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने वाले हैं एनपीवी में। सर वो तो ऑलरेडी हम कर चुके हैं, एक्सपेक्टेड हर एक सिनारियो के हिसाब से एनपीवी निकालते थे तो पाँच छह एनपीवी निकलता था और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते थे, यहाँ भी वही करेंगे, बस एक थोड़ा सा अंतर आएगा, वो मैं सिखाऊँगा। It means मैं दो टॉपिक पे बात करूँगा, हर्ट्ज मॉडल और हिलियर मॉडल। टारगेट एक ही है, टारगेट क्या है कि हमें क्या निकालना है सर, हमें निकालना है स्टैंडर्ड डेविएशन, बस इस पे फोकस करना है, स्टैंडर्ड डेविएशन। ठीक है, थोड़ा बहुत मैं आपको नॉलेज दूँगा, पूरा डिटेल मैं देना नहीं चाहता क्योंकि कंफ्यूजन ज़्यादा हो गया था बच्चों को कि कब हर्ट्ज मॉडल लगेगा, कब हिलियर मॉडल लगेगा। कॉन्सेप्ट डिस्कस करूँगा और फिर बता दूँगा कि भैया ऐसा होगा क्वेश्चन में, मतलब मैं सीधी सी बात है, एक ही सेंटेंस में बात खत्म कर दूँगा, बहुत ज़्यादा मुझे, अ, रिवीजन में नॉलेज नहीं देना, रिवीजन को रिवीजन जैसे करवाना। पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं डिपेंडेंट कैश फ्लो क्या है, इंडिपेंडेंट कैश फ्लो। अब सुनना ध्यान से, पहले साल मेरे जेब से एक लाख रुपए गया, ठीक है सर, एक लाख रुपए, दो ही साल का प्रोजेक्ट है, बोलो कितना आ सकता है सर? एटी थाउजेंड आ सकता है, सिक्सटी थाउजेंड आ सकता है पहले साल। तो दूसरे साल कितना आएगा? अगर अस्सी हजार आया, अगर ज्यादा आया तो ज्यादा आएगा, अगर कम आया तो कम आएगा। मेरा सिंपल सा क्वेश्चन, दूसरे साल कितना आने वाला है वो डिपेंड कि, किस पे करता है सर? फर्स्ट ईयर में कितना आने वाला है। अगर फर्स्ट ईयर में ज्यादा कमाओगे तो दूसरे साल भी ज्यादा कमाओगे, और अगर फर्स्ट ईयर में कम, कम कमाओगे तो सेकंड ईयर में भी कम कमाओगे। तो मेरा सिंपल सा क्वेश्चन, सेकंड ईयर का जो कैश फ्लो है वो किस पर डिपेंड करता है? फर्स्ट ईयर पे। सेकंड ईयर में ज्यादा कब आएगा? जब फर्स्ट ईयर में ज्यादा आएगा। मतलब सेकंड ईयर का कैश फ्लो डिपेंड किस पे करता है? सॉरी, फर्स्ट ईयर पर। ओके ओके, बात समझ। सेकंड ईयर का कैश फ्लो किस पे डिपेंड कर रहा है? First year. This is dependent cash flow. Okay sir, sir फर्क क्या पड़ता? फर्क क्या पड़ता है? फर्क कुछ नहीं पड़ेगा, पर समझ लो एक बार। ओके, अब सेकंड ईयर का कैश फ्लो देखो, पहले साल कितना आ रहा है वो मैं नहीं बता रहा हूं, पर जो भी आ रहा हो सेवेंटी फाइव फोर्टी आएगा सर, यहां भी सेवेंटी फाइव फोर्टी आएगा, बिल्कुल ध्यान से समझना। दूसरे साल किसी भी हालत में यही दो कैश फ्लो आएंगे, हाँ।
यही आएगा, यही आएगा, चाहे पहले साल अस्सी हजार हो चाहे पहले साल साठ हजार हो। सोच समझ के बोलना, ये जो कैश फ्लो है सेकेंड ईयर के, ये इंडिपेंडेंट है कि डिपेंडेंट है, उसके लेना थोड़ा सा, इसलिए ना मैं रटवा दूंगा, लास्ट में मैं रटवा दूंगा। सर सेकेंड ईयर में पचहत्तर और चालीस ही आएगा, पचहत्तर और चालीस ही आएगा, चाहे फर्स्ट ईयर में ज़्यादा आ रहा हो चाहे फर्स्ट ईयर में कम आ रहा हो। मतलब यार फर्स्ट ईयर में ज़्यादा आ रहा है कि कम आ रहा है मायने नहीं रखता, सेकेंड ईयर में इतना ही आएगा। तो सेकेंड ईयर का cash flow independent cash flow है। डिपेंडेंट कैश फ्लो क्या होता है सर? डिपेंडेंट में डिपेंडेंट कैश फ्लो क्या होता है सर? फर्स्ट सेकेंड ईयर का कैश फ्लो डिपेंड करता है first year. Independent cash flow क्या होता है सर? फर्स्ट ईयर में ये आए चाहे ये आए, आएगा तो पचहत्तर और चालीस, इसको बोलते हैं इंडिपेंडेंट कैश फ्लो। ठीक है। और एक होता है परफेक्टली डिपेंडेंट कैश फ्लो। ये सब समझना जरूरी है इसलिए करवा रहा हूं। परफेक्ट क्या बताया मैंने? Perfectly dependent cash flow. Okay, क्या होता है सर परफेक्टली डिपेंडेंट? आने वाले कैश फ्लो अगर फर्स्ट ईयर का साठ हजार आया तो सेकेंड ईयर में सोचने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, साठ हजार ही आएगा। मतलब ये परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन है, परफेक्ट पॉजिटिव। पहले साल जो आएगा सेकेंड ईयर भी उतना ही आएगा, उसमें दो एरो नहीं बनेंगे, एक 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 उतना ही आएगा। मतलब सब फुल प्रोबेबिलिटी है यहाँ, प्रोबेबिलिटी वन प्रोबेबिलिटी वन। याद करो ऐसे दो एरो बनते थे तो हम यहाँ पॉइंट सी वन और यहाँ पॉइंट थ्री लिखते थे, बोले ऐसा कोई समस्या नहीं है यहाँ। यहाँ सीधा सीधा आपको क्या कर देना है, फर्स्ट ईयर में साठ आया तो साठ आया, इसको बोलते हैं परफेक्टली डिपेंडेंट कैश फ्लो, या इसको बोलते हैं परफेक्ट पॉजिटिव। परफेक्ट पॉजिटिव सुना है ना यार। सेकेंड ईयर का कैश फ्लो पूरी तरह से डिपेंड है फर्स्ट ईयर के कैश फ्लो पे। ठीक है सर, इस कैश फ्लो का काम क्या पड़ेगा वो समझाऊंगा इस एग्जांपल के थ्रू। मान लो डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट, आपको एनपीवी निकालना और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना। हमारा पूरा की पूरा फोकस स्टैंडर्ड डेविएशन पे, कंप्लीटली फोकस स्टैंडर्ड डेविएशन पे। तो ठीक है ना सर, अब मैं पहले बात कर लेता हूं इस cash flow, dependent cash flow, ये वाला किया है, कैसे कर सकते थे इसको जरा सोच के बताओ सर। ईयर वाइज भी कर सकते थे, हाँ सर, या अलग-अलग सिनारियो बेसिस पे कर सकते थे आप इसको। पाथ, पाथ वाइज ऐसा होता नहीं, ये एक्चुअली एक पाथ हो जाता, ये एक पाथ हो जाता, पर सिनारियो वाइज अस्सी सत्तर एक एनपीवी निकालते, अस्सी पचास एक एनपीवी निकालते, एक एनपीवी निकालते और एक एनपी, ऐसे भी कर सकते थे। या फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो निकाल लेते और सेकंड ईयर का कैश फ्लो निकाल लेते और उसके हिसाब से फिर हम एनपीवी, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी। अब मेरी बात समझ रहा, मुझे निकालना है स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी। तो फिर याद करो, अब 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 ध्यान से समझना बेटे। सर मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है एनपीवी में, तो नॉर्मली मेथड क्या होता है? नॉर्मली मेथड सर एक एनपीवी निकालिए, ठीक है, दूसरा एनपीवी निकालिए, तीसरा एनपीवी निकालिए और चौथा एनपीवी निकालिए। स्टैंडर्ड, ये एक्सपेक्टेड एनपीवी तो निकाल ही लोगे, बात हो रही है स्टैंडर्ड डेविएशन। तो सर हम चार एनपीवी निकालेंगे और फिर प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे। Normally standard deviation in NPV ऐसा ही निकाला जाता है, अलग अलग सिनारियो से काम किया। ओके, तो मैंने भी कौन सा वाला है ये मुझे नहीं मालूम, first year, second year, third year. Okay, और मैंने तीन एनपीवी निकाला, ये एनपीवी, ये एनपीवी, ये एनपीवी। मैं नहीं जानता ये कौन सा एग्जांपल है, पर आप समझ ही गए होंगे कि हमने तीन एनपीवी निकाला है। ओके, ये पाथ वाइज किया है मैंने, कोई फर्क नहीं पड़ता। और फिर जब मैंने तीन एनपीवी निकाला है तो फिर मैंने क्या किया, उसका स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाल लिया। ठीक है सर, स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाल, ठीक है, इस तरह से काम किया होगा। मैं काम की चीज का वाला क्वेश्चन है, प्लीज मैं एक बार चेक कर लूँ। ये वाला किया, ये इसका है एक्चुअली, इसका किया कोई बात, पहले साल साठ तो साठ, पचपन तो पचपन, चालीस तो चालीस। तो मैंने क्या किया होगा, मैंने तीन एनपीवी निकाला होगा। यस सर, साठ हजार, पचपन हजार, तीन हजार, इसी पिछले एग्जाम्पल की बात हो रही है। ठीक है सर, तीन एनपीवी निकाला और इसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया, और स्टैंडर्ड डेविएशन एनपीवी आ गया one seven six three zero, यहाँ तक ठीक है। ओके, अब ध्यान से समझना, स्टैंडर्ड डेविएशन जो हमने निकाला इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है सर, स्टैंडर्ड डेविएशन हमको नहीं आता है। अब दूसरा क्या है कि मैं कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालूं, कैश फ्लो का और एक तरीका है, सुनोगे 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 प्लीज, अब अब ध्यान से समझ, ये वाला कॉन्सेप्ट कर। पहला मैंने काम क्या किया सर, पहला आपने काम किया कि आपने साठ हजार, साठ, पचपन हजार, चालीस हजार, मैं यहाँ का क्या कर रहा हूँ, मैं एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल रहा हूँ फर्स्ट ईयर का, सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का। निकल सकता है क्या? हाँ सर, सब एक्सपेक्टेड कैश फ्लो वही आएगा। इट मीन्स फर्स्ट ईयर का, सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का मैं एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल रहा हूँ, निकल जाएगा सर। ये सर ये निकाला, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ गया five three five double zero, expected cash flow five three five double zero. Sir ये कैसे आया? अब मैं फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहा हूँ, फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन।
फर्स्ट ईयर का मैंने एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाला फाइव थ्री, और फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो में स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहा हूँ, निकाल सकते हो ईयर वाइज, दिस दिस दिस। तो स्टैंडर्ड डेविएशन किसमें निकाल रहा हूँ, फर्स्ट ईयर में। यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन किसका निकाला, सेकंड ईयर का। यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन किसका निकाला, थर्ड ईयर का। और स्टैंडर्ड डेविएशन में किसमें निकाल रहा हूँ, कैश फ्लो में। ठीक है सर, आपने निकाला। तीन एनपीवी निकालने की अपेक्षा मेरे पास एक शॉर्टकट है कि मैं कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालूं, और वो आ गया सेवन जीरो एट नाइन, और यहाँ भी कितना आ गया seven zero eight nine, second year का भी उतना आएगा, थर्ड ईयर का भी उतना ही आएगा। और कैश फ्लो का मैं प्रेजेंट वैल्यू डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा हूँ, कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू कर रहा हूँ, वन टू थ्री, ये जो आएगा ना, this is standard deviation in NP. तो टारगेट क्या है बस इतना बता दोगे कि टारगेट कुछ नहीं है भाई, टारगेट बड़ा सिंपल है, जो स्टैंडर्ड डेविएशन हम निकाल रहे थे वही स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहा है। इसमें एनपीवी में दो तरीके, पहला भाई एनपीवी निकाल लो और एनपीवी निकाल कर स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लो जैसा कर रहे थे। दूसरा तरीका है आप एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालिए और फिर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो का प्रेजेंट वैल्यू कीजिए, मतलब कैश फ्लो में स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए कैश फ्लो में हर साल, और उसका प्रेजेंट वैल्यू कीजिए, तो जो आएगा वो आएगा स्टैंडर्ड डेविएशन एनपीवी। ठीक है जी, ओके। हमें कब कैसे करना ये मैं बताऊंगा आपको। ओके, अब यहां ध्यान से देखना सर, हमें करना कैसे। हमें देखो पहली बात दो तरीके मैं फिर से बोल रहा हूँ। हाँ सर बोलो। आप एक काम करो, एक एनपीवी निकालिए, दो एनपीवी निकालिए, तीन एनपीवी निकालिए और चार एनपीवी निकालिए। एक तरीका ये है, एक दो तीन चार, और चार एनपीवी निकल गया और उसकी प्रोबेबिलिटी भी पता है, तो क्या स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी निकल सकता है? हाँ सर, एक तरीका ये है, एक्सपेक्टेड एनपीवी निकला और स्टैंडर्ड डेविएशन। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है सर, आप एक्सपेक्टेड कैश फ्लो, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कैश फ्लो और इसका standard deviation in cash flow निकालिए, फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का कैश फ्लो निकालिए, पहले एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालिए और फिर standard deviation in cash flow निकालिए। वही मैंने किया होगा, हिलियर मॉडल बोल कर रहा हूँ। ओके सर, आपने एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाला और स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया, ये एक्सपेक्टेड कैश फ्लो आ गया फर्स्ट ईयर का और सेकंड ईयर का, और फिर आपने क्या किया, उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला। ठीक है, बस यहां थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ये आता है, जब भी कैश फ्लो इंडिपेंडेंट रहेगा, हिलियर मॉडल लगेगा, तो हिलियर मॉडल में क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है, ए प्लस बी ये वाला कॉन्सेप्ट सुना है, standard deviation of A plus standard deviation of B square को कैसे सॉल्व करते थे, याद है? Standard deviation of A square weight of A square, standard deviation of B square weight of B square, ऐसा कुछ सॉल्व करते थे। सर कहना क्या चाहते हो, प्लीज एक लाइन में ख़त्म करो, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट है पर एक लाइन में सिंपल सी बात बोल रहा हूँ। एक था परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन, हाँ सर परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन। और जब हम पोर्टफोलियो करते थे तो ए प्लस बी स्क्वायर में सीधा वेटेड एवरेज करते थे, standard deviation of A into weight of A और standard deviation of B into weight of. ये कब करते थे? जब परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन। और सर जब परफेक्ट पॉजिटिव भी कोरिलेशन नहीं है और परफेक्ट नेगेटिव भी कोरिलेशन नहीं, इंडिपेंडेंट कोरिलेशन है, तो फिर हम वेरिएंस पे आते थे। याद करो, हाँ जी हम वेरिएंस पे आते थे। ऐसा कुछ फॉर्मूला याद होगा आपको। यहाँ जो कैश फ्लो दिख रहे हैं ना भाई, इसमें है क्या, ये पहले साल अस्सी हजार आएगा तो अस्सी और साठ आएगा, दूसरे साल साठ आएगा तो यहाँ अस्सी और साठ आएगा। सर ये जो कैश फ्लो है ये कौन से कैश फ्लो है? ये इंडिपेंडेंट कैश फ्लो, मतलब सेकेंड ईयर का कैश फ्लो डिपेंड नहीं करता। फर्स्ट ईयर में अस्सी आएगा तो भी अस्सी साठ आएगा, यहाँ साठ आएगा तो भी अस्सी साठ आएगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट ये इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है, और इंडिपेंडेंट कैश फ्लो है तो फिर उस कंडीशन में हमको क्या यूज करना पड़ेगा? वेरिएंस। और वेरिएंस में मालूम है standard deviation of cash flow को स्क्वायर करेंगे, और प्रेजेंट वैल्यू करते थे ना one plus R power one होता था, इस ये भी ऑटोमेटिक ये क्या हो जाएगा? स्क्वायर। अच्छा यहाँ पावर टू होता था और ये क्या हो जाएगा? स्क्वायर। तो जहां वन लेते थे वहां टू आ जाएगा, जहां टू लेते थे वहां फोर आ जाएगा। Okay sir, it means अब स्टैंडर्ड डेविएशन ऐसे निकाला ग्यारह हजार दो सौ। अब बच्चों को ना यार, क्योंकि मैंने बहुत घुस के पढ़ा दिया तो बच्चे कंफ्यूज हो गए कि सब कर कब हीलियर लगना, कब हर्ट्ज मॉडल लगना है, कब हमको नॉर्मल करना है स्टैंडर्ड एनपीवी। और प्रॉब्लम और हो गई कि सर मतलब यार हम कुछ और सोचते हैं या कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा घुस के नहीं पड़े, इतना याद नहीं रह पाएगा। तो एक तरीका है, बिल्कुल सिंपल तरीका, रटने वाला तरीका, और वो ज़रूरी है, ध्यान से समझना।
जब भी शब्द आएगा possible deviation in expected value या आएगा probability distribution in cash flow, बात समझने की कोशिश करना। नॉर्मल स्टैंडर्ड डेविएशन मांगा तो निकाल देना, लेकिन बोलेगा possible deviation in expected value या फिर probability distribution in cash flow, in cash flow, in cash flow में प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन करना। भाई साहब रटवा रहा हूँ, ओके सर, कैसे करना है? कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व करना। जैसे ये क्वेश्चन है टी वाई के वन, प्लीज, क्योंकि अभी टाइम नहीं है बहुत डीप में जाने का। इसको कैसे करना है? पहला साल का कैश फ्लो दिया है, ठीक है सर, दूसरे साल का कैश फ्लो दिया है, ठीक है सर, और तीसरे साल का कैश फ्लो दिया है, ठीक है सर। अब दो तरीके हो सकते थे। पहला कि हम अलग-अलग प्रोबेबिलिटी के हिसाब से एनपीवी निकालें, एक एनपीवी, दो एनपीवी, तीन एनपीवी, चार एनपीवी। इसमें ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि यहाँ प्रोबेबिलिटी अलग है, यहाँ अलग है, यहाँ अलग। सर करना क्या होगा, बिल्कुल सिंपल तरीके से करो। पहले साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालो, दूसरे साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालिए और तीसरे साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालिए और एनपीवी निकाल लीजिए। बिल्कुल सिंपल तरीका। और प्रोबेबिलिटी और सर एक्सपेक्टेड एनपीवी आ जाएगा, यहाँ पहले साल का कैश फ्लो, दूसरे साल का कैश फ्लो और माइनस पचास लाख कर दोगे तो एक्सपेक्टेड एनपीवी आएगा। बिल्कुल सिंपल तरीका। ठीक है सर, ये तो हो गया, वही मैंने किया है। पहले साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो, दूसरे साल का, तीसरे साल का, और फिर मैंने यहाँ क्या निकाल लिया, एनपीवी निकाल लिया। एनपीवी में हमको कुछ नहीं सोचना है। दूसरा, possible deviation in expected value, possible deviation in expected value. Deviation का मतलब सर स्टैंडर्ड डेविएशन मांग रहा है, और स्टैंडर्ड डेविएशन कभी भी हमको एनपीवी में ही निकालना होता है, पर उसके लिए तो हमारे पास बहुत सारा एनपीवी चाहिए। हाँ, अब प्रॉब्लम है कि एनपीवी तो हमारे पास बहुत सारा हो ही नहीं सकता, पर कैश फ्लो तो दिया है, इसका मतलब यहाँ हीलियर मॉडल लगना हुआ वाला है, और वैसे तो लिखा भी है इंडिपेंडेंट, पर ये आप समझ नहीं पा रहे हो तो एक सिंपल सा तरीका। अब हमारे पास एनपीवी तो है नहीं है भाई, तो क्या है, कैश फ्लो है, तो चलो कैश फ्लो से काम करें। और कैश जब भी ये बोलेगा तो अब हम standard deviation in cash flow निकालेंगे, और वो ऐसे निकलेगा, standard deviation of cash flow divided by one plus R. अब यहाँ पावर टू लगेगा क्योंकि ये तो स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और सेकेंड ईयर का standard deviation of cash flow, और यहाँ क्या जाएगा, one plus R power four हो जाएगा। अब पावर फोर क्यों होगा पता है ना, यहाँ टू है तो यहाँ स्क्वायर लग गया तो ये भी स्क्वायर हो जाएगा। इस तरह से हम काम करेंगे, वही काम किया।
कैश फ्लो का पहले स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला 9.4, 9.93, 8.62। कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन तो निकालना जरूरी है। ओके सर, और फिर उसका मैंने क्या किया, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, मैंने सीधा क्या किया, एनपीवी निकाली। ये एनपीवी क्या है सर, स्टैंडर्ड डेविएशन है। अगर मैं सीधी सीधी बात बोलूं, ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना है इस टाइम पे, तो कैश फ्लो निकालिए, एनपीवी निकालिए। अब cash flow, expected cash flow निकला है ना, तो उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए। तो standard deviation of cash flow first year का, standard deviation of cash flow second year का, और उसका क्या कीजिए, प्रेजेंट वैल्यू कीजिए। बस याद रखना वेरिएंस लेना, वेरिएंस में इधर स्क्वायर लगेगा तो वन प्लस are में भी स्क्वायर लग जाएगा। और कुछ मांगा था क्या? बस खत्म। और बोल रहा है कि कौन सा अच्छा है, तो सर सीवी के बेसिस पे आप डिसीजन दे दोगे, बाकी पढ़ दोगे बस। सर ये कौन सा हमारे टी वाई के वन था, ये वाला भी क्वेश्चन आपके AFM मॉड्यूल का है। सर प्लीज़ बता दो कि, कि क्वेश्चन नंबर कौन सा है, मैं बता देता हूँ। प्लीज़ ये सारे क्वेश्चन ना कर ही लेना तो ज़्यादा अच्छा है। पंद्रह अठारह वाला, एक सेकंड मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए। हाँ जी, ये वाला क्वेश्चन है, हालांकि ये आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन नहीं है, पर प्रैक्टिस के लिए कर सकते हो। यहाँ भी सर कैश फ्लो अलग-अलग दिया है, यस, तो यहाँ का कैश फ्लो निकाल लेंगे, यहाँ का कैश फ्लो निकाल लेंगे, यहाँ का कैश फ्लो निकाल लेंगे, उसका प्रेजेंट वैल्यू करेंगे, पचास लाख माइनस करेंगे तो एनपीवी आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। पॉसिबल डेविएशन बोला है, तो सर डेविएशन मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन, क्या एनपीवी निकाला जा सकता है तीन चार पाँच अलग-अलग प्रोबेबल? नहीं सर, तो जो कैश फ्लो है उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए, और शब्द लिखा है पॉसिबल डेविएशन या probability distribution in cash flow बोलेगा तो वैसे ही करना पड़ेगा। ओके सर, तो ये क्वेश्चन वैसे ही है, यस, और फिर कैश फ्लो का आप कर लोगे, मेरे ख्याल से प्रॉब्लम नहीं आएगी। पावर टू, पावर फोर और पावर सिक्स क्यों हो रहा है ये आपको अच्छे से पता है। ओके सर, आगे बढ़े। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, टी वाई के सेवन। अब ये क्वेश्चन है, इसमें भी बच्चे कंफ्यूज है, पहले एक बार क्वेश्चन देख लो। सर यहाँ मेरे ख्याल से दिख नहीं रहा होगा, पर फिर भी मैनेज कर। इनिशियल इन्वेस्टमेंट चाहे कुछ भी क्यों ना करो, चार लाख रुपए लगेगा, ठीक है सर, और हर साल आएगा एक एक लाख रुपए, या फिर एक दस एक दस, या तो फिर एक बीस एक बीस। सर ये तो नॉर्मल क्वेश्चन हो गया, यहाँ तो हम तीन एनपीवी आराम से निकाल सकते, एक एक लाख करके और लास्ट में बीस हजार, या एक दस एक दस एक दस लास्ट में पचास हजार, और एक बीस एक बीस एक बीस और लास्ट में साठ हजार। सर तीन एनपीवी निकल जाएगा। फिर तो नॉर्मली ढंग से हम स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं।
पर शब्द ऐसे नहीं आना चाहिए कि possible deviation in cash flow वगैरह। तो फिर देखते हैं एक बार क्वेश्चन क्या मांगा पहले देख लेते हैं, ठीक है। और सर डिस्काउंटिंग रेट टेन परसेंट है। एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना, एक्सपेक्टेड एनपीवी मालूम है, एक एनपीवी, दो एनपीवी, तीन एनपीवी निकालते हैं, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो एक्सपेक्टेड एनपीवी। ठीक है सर, अलग अलग सिनारियो के हिसाब से मैंने एनपीवी निकाला, मल्टीप्लाई कर दूंगा तो एक्सपेक्टेड एनपीवी आ जाएगा। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत। बेस्ट एनपीवी और वर्स्ट एनपीवी ये भी निकल जाएगा। ये आ गया बेस्ट, ये आ गया वर्स्ट, ठीक है। The probability of occurrence of the worst case if the cash flow are perfectly dependent. Perfectly dependent. इसका मतलब समझ रहे हो? यस सर। ऐसा मैंने तीन एरो दिया, पहले साल कैश फ्लो या तो एक लाख आएगा, या तो एक दस आएगा, या तो एक बीस आएगा। एक लाख आया तो एक लाख ही आएगा, एक दस, इसको बोलते हैं परफेक्टली डिपेंड। याद करो। यस सर। और इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है सर? वन आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट थ्री, और इसकी पॉइंट फाइव, और इसकी पॉइंट टू। तो वर्स्ट कौन सा दिख रहा है सर? वन, ये वाला वर्स्ट दिख रहा है। तो point three into one into one into one into one, तो पॉइंट थ्री ही आएगा आंसर। तो अगर कैश फ्लो परफेक्टली डिपेंडेंट है तो क्या प्रोबेबिलिटी है, मतलब जॉइंट प्रोबेबिलिटी मांग रहा है, तो आंसर क्या आ जाएगा? Point one. Point three into one into one into one into one, point three. अगर बोलेगा कि इंडिपेंडेंट प्रोबेबिलिटी है, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट है तो बताओ क्या आएगा। तो इंडिपेंडेंट में कैसे बनेगा मालूम है आपको, बताया था मैंने सर। तीन एरो, यहाँ जाएगा पॉइंट थ्री, यहाँ पॉइंट थ्री, यहाँ पॉइंट थ्री, फिर तीन एरो, उसमें वन आने की पॉइंट थ्री, फिर तीन एरो, उसमें वन आने की पॉइंट थ्री, इस तरह से काम होती जाएगा। मतलब probability point three into point three into point three into point three, one lakh आने की प्रोबेबिलिटी वर्स्ट, वही मैंने यहाँ करवाया होगा। Point three into point three into point three, तो मतलब सर पॉइंट थ्री पावर फाइव कर लेंगे। ये सर, अ, ये, ये बात समझ में नहीं है तो भाई लेक्चर देख लेना, मेरे ख्याल से ये मैं समझा चुका। ओके, अभी तक एनपीवी मांगा, स्टैंडर्ड डेविएशन ये हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब साफ साफ बोल रहा है स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो और सीवी निकालो, तो जबरदस्ती दिमाग मत चलाओ भाई। जब हमको क्या तीन एनपीवी पता है? हाँ सर, तो भाई ठीक है तीन एनपीवी पता है, तो जब तीन एनपीवी पता है तो आप सीधा सीधा क्या कर लो, स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी निकाल लीजिए, खत्म। और सीवी निकालिए।
Assume that there are only three stream, बाकी सब कहानी लिखा है तो ठीक है सर। हम क्या करेंगे, हम तीन एनपीवी दिया है तो सीधा स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेंगे, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपी, ये है एक्सपेक्टेड एनपीवी, तो ये आ गया हमारा ये three five eight zero C. Sir यहाँ हार्ट्स मॉडल और हिलियर मॉडल मुझे नहीं सोचना है, मुझे कब प्रॉब्लम जाती है जब तीन एनपीवी नहीं पता, कैश फ्लो पता है, और इसके अलावा भी, इसके अलावा भी कुछ लिखा है वो देखना पड़ेगा। यहाँ तो तीन एनपीवी अलग अलग निकाला हमने, आगे सीवी निकाला और सीवी कितना आ गया पॉइंट नाइन। आगे कुछ मांगा है क्या? अगर CV of X limited on average project point nine five से वन है, ठीक है, एवरेज प्रोजेक्ट का सीवी होता है पॉइंट नाइन फाइव से वन, पर आपका सीवी कम है, एवरेज से भी कम है, तो hundred basis points are deducted from the company's cost of capital. Companies का कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है? कंपनी का कॉस्ट ऑफ कैपिटल टेन परसेंट है और आप में रिसीवी कम है, मतलब रिस्क कम है, तो बोले आप दस परसेंट से डिस्काउंटिंग मत करना, आप नाइन परसेंट से डिस्काउंट कीजिए और नाइन परसेंट से फिर आप एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालिए और जो आएगा तो बता देना कि एक्सेप्ट या रिजेक्ट। बस वो आर ए डी आर की बात कर रहा है, बोले सीवी देखकर आप डिसाइड करो कि आपको क्या रेट लेना। तो अभी तक यार हमको एक बात समझ में आ रही है कि कैश फ्लो दिया है कि एनपीवी दिया है। जहां कैश फ्लो दिया है और कुछ पॉसिबल डेविएशन वगैरह लिखा है, वहां हमको standard deviation of cash flow ये वाला लगाना पड़ेगा, ठीक है। ओके ओके, मतलब कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल के उसका प्रेजेंट वैल्यू करना पड़ेगा, ठीक है sir. Suppose question number thirty eight नहीं दिख रहा है, एक रफली काम करूंगा सर, एक्स और वाई ठीक है, और इन्वेस्टमेंट दे दिया सत्तर लाख, ओके, और point three, point four, point three दिया है, ओके। ये फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो, ये first year, first year, first year sir. तो यहाँ तीन एनपीवी निकाली जा सकती है क्या सर? फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेंगे, सेकंड ईयर का एक्सपेक्टेड। मेरा क्वेश्चन है क्या तीन एनपीवी निकाली जा सकती है? हाँ सर, फर्स्ट ईयर में ये, सेकंड ईयर में ये, थर्ड ईयर में है, तो एक एनपीवी निकल सकती है, दूसरी भी एनपीवी निकल सकती है, तीसरी एनपीवी भी निकल सकती है अगर देखा जाए तो। हमारा फर्स्ट ईयर में इतना आएगा, सेकंड ईयर में इतना आएगा, थर्ड ईयर में इतना आएगा, तो सर एनपीवी निकल सकती है। और फिर हम स्टैंडर्ड डेविएशन एनपीवी ऐसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन लास्ट में देखना क्या मांगा है, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना of the present value distribution. जब भी शब्द आया present value, standard deviation, present value distribution, मतलब समझ रहे हो आप?
बस मैं क्या कहना चाहता हूँ सुनो, दो तरीके मेरे पास। सर एक काम करो, एनपीवी यहाँ इस, इस प्रोबेबिलिटी पे, इस सिनारियो पे एनपीवी निकालो, इस सिनारियो पे और इस सिनारियो पे भी एनपीवी निकालिए, निकाल लेंगे। और फिर बोले सर एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल लो, निकाल लेंगे। और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो, सिंपल। दूसरा तरीका क्या? तो दूसरा तरीका है कि आप कैश फ्लो निकालो, cash flow, cash flow, cash flow, सबका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालो। ओके सर, अब जब फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो है, ये कैश फ्लो फर्स्ट ईयर का निकाला, ये कैश फ्लो सेकंड ईयर का, ये थर्ड ईयर का, सबका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला। और फिर सर उसका present value one plus R square, one plus R four, one plus R six, ऐसा करो। कैसे करना, आंसर एक ही आता है, करना कैसे डिपेंड करता है क्या बोला सब। तो स्टैंडर्ड डेविएशन बोलता तो मैं नॉर्मल निकाल लेता, तीन एनपीवी निकाल के बोला standard deviation of present value distribution, present value, present value मतलब यार यही वाला मांग रहा है स्टैंडर्ड डेविएशन का प्रेजेंट वैल्यू, यस। इस वजह से सर ये आप याद करवा रहे हो ना, हाँ मैं डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट के चक्कर में फंसना नहीं चाहता, आप उसमें परेशान हो गए थे। तो सीधी सी बात है, यहाँ मेरे पास दो रास्ते थे, पर दोनों में से कौन सा चुना मैंने? मैंने कैश फ्लो वाला चुना, standard deviation of cash flow वाला। मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन जो निकालूँगा वो प्रेजेंट वैल्यू वाले तरीके से निकालूँगा। वजह क्या थी उसकी, सिर्फ लिखा standard deviation present value distribution को यूज कर। ओके तो सर इस क्वेश्चन में करना क्या, कुछ नहीं भाई, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लीजिए फर्स्ट ईयर का, ओके ऐसे सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर का, और एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालने के बाद फिर हमने क्या निकाल लिया, एनपीवी। प्रोजेक्ट वाई का, प्रोजेक्ट वाई का भी ऐसे किया, first year, second year, third year, और उसके हिसाब से एक्सपेक्टेड कैश फ्लो तो हर साल का इतना ही रहेगा, और उसके बाद हमने क्या निकाल लिया, एनपीवी। अब हमको निकालना है स्टैंडर्ड डेविएशन, और कौन से वाले तरीके से, कैश फ्लो वाले तरीके से ही निकालना पड़ेगा। ओके सर, तो हमने फर्स्ट ईयर का standard deviation of cash flow निकाला, सेकेंड ईयर का निकाला और थर्ड ईयर का भी निकाला, थर्ड ईयर का भी निकला, और उसके बाद उसका प्रेजेंट वैल्यू कर दिया। ऐसे प्रोजेक्ट वाई का कर लोगे। It means यार इस क्वेश्चन में कैसे याद रहेगा कि सर हमको क्या करना। भाई साहब सुनो, अगर एनपीवी निकल ही नहीं सकती अलग-अलग सिनारियो में, तो आपको हिलियर मॉडल ही यूज करना। हर्ट्स मॉडल कुछ होता ही नहीं, हिलियर मॉडल ही यूज करना। मतलब एनपीवी निकल ही नहीं सकते तो कैश फ्लो को यूज करना पड़ेगा सर। दूसरा, अगर एनपीवी भी निकल सकती है और कैश फ्लो भी निकल सकता है, दोनों के माध्यम से हो सकता है स्टैंडर्ड डेविएशन, तो फिर कैसे करेंगे? तो फिर मैंने बताया कि क्वेश्चन में लिखा रहेगा, जैसे standard deviation present value distribution शब्द लिखा था, तो समझ में आ रहा था कि स्टैंडर्ड डेविएशन प्रेजेंट वैल्यू के माध्यम से निकालना, मतलब कैश फ्लो के साथ। ये वाला क्वेश्चन होमवर्क में दिया था, टी वाई के एट।
सर इसमें क्या था, एक लाख रुपए लगा रहे थे, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार और प्रोबेबिलिटी दिया था, ठीक है। प्रोजेक्ट के लाइफ पाँच साल थी और डिस्काउंटिंग रेट बीस परसेंट था और ये सेल्वेज दिया हुआ था। प्रोबेबल या एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालो, तो सर एक्सपेक्टेड एनपीवी ये तो तीन सिनारियो के हिसाब से निकाल लीजिए, या तो expected cash flow sir scenario के हिसाब से निकाल लेंगे क्योंकि वर्स्ट एनपीवी बेस्ट एनपीवी, तो सिनारियो के हिसाब से आपका एनपीवी निकल जाएगा, ठीक, और वर्स्ट एनपीवी और बेस्ट एनपीवी भी हो जाएगा। और अगर परफेक्ट पॉजिटिव है, परफेक्ट पॉजिटिव तो बताइए वर्स्ट एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी। वर्स्ट मतलब ये वाला सबसे खराब दिख रहा है, मतलब point one into one into one मतलब टेन परसेंट सर, यस हो जाएगा। अलग अलग सिनारियो के हिसाब से कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। कर लोगे ये क्वेश्चन, ओके। तो हर्ट्स मॉडल और हिलियर मॉडल में कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है भाई, सिंपल सी बात है। अगर तीन चार तीन अलग अलग सिनारियो के हिसाब से एनपीवी नहीं निकल पा रही है, कैश फ्लो के बेसिस पे हमको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, तो cash flow, expected cash flow हर साल निकालिए और उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए और उसका प्रेजेंट वैल्यू कीजिए। और सर अगर हम तीन एनपीवी निकाल सकते तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी जैसे निकाल रहे थे वैसे निकाल। पर सर दोनों से अगर काम हो सकता है तो नीचे पढ़ना पड़ेगा कि क्या बोला, कुछ नहीं बोला, सिर्फ स्टैंडर्ड डेविएशन बोला, तो जैसे निकाल रहे थे स्टैंडर्ड डेविएशन वैसे निकाल। और जिन्होंने क्लास लिया उनको शायद अच्छे से समझ में आ गया होगा। ओके सर, अब बात करते हैं सिमुलेशन। सर ये सिमुलेशन क्या है? कुछ नहीं है भाई, सेंसिटिविटी एनालिसिस में एक समय पर एक फैक्टर चेंज करते थे, हाँ सर। और सर सिनेरियो एनालिसिस में एक साथ सारे फैक्टर चेंज करते थे, यस। पर कहीं ना कहीं मैनुपुलेट था, मैनुपुलेट था मतलब यार कहीं ना कहीं अनुमान तो होता था। It means हम क्या बोलते थे, हम सेंसिटिविटी में बोलते थे कि यार देखो सेलिंग प्राइस, अ, साठ रुपया है, ठीक है, तो दस परसेंट से चेंज होगा, बस दस परसेंट, मतलब साठ रुपए का दस परसेंट छः रुपये कम कर दीजिए सर, फिफ्टी फोर होगा, फिफ्टी फाइव नहीं हो सकता क्या, कि फिफ्टी सेवन नहीं हो सकता, कुछ भी हो सकता है ना सर। तो आपको एक एक्सरसाइज टेक्निक यूज करना पड़ेगा कि रैंडमली कोई भी प्राइस ले लीजिए और एनपीवी निकालिए। बात समझ में आ रहा ना? आप सिर्फ दस परसेंट क्यों बोल रहे हो, आप एक परसेंट का भी तो चेंज हो सकता है, आधा परसेंट भी तो कम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। तो चलो अलग अलग हिसाब से आप एनपीवी निकालिए और जो निकलेगा उसका कहीं यूज है, ओके, पर वो यूज हमारे सिलेबस में ही नहीं। एक बार देखो मैं क्या कहना चाहता हूं समझ में आ जाए। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितना है, एक लाख बीस हजार, डिस्काउंटिंग रेट कितना है, दस परसेंट।
अब यार सी एफ ए टी कितना आ सकता है? तो सी एफ ए टी साठ हजार भी आ सकता है, चालीस हजार भी आ सकता है, तीस हजार भी, और इसकी प्रोबेबिलिटी लिया। लाइफ कितना हो सकता है? पास्ट एक्सपीरियंस के हिसाब से पाँच साल भी, कहीं कहीं पाँच साल लाइफ चली है, कहीं कहीं छह साल चली है, कहीं कहीं सात साल चली है, कहीं कहीं आठ साल चली है। ठीक है, ओके। अब मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, बस इतना सा। सबसे ज्यादा सी एफ ए टी आने की प्रोबेबिलिटी कितना परसेंट है? तो सबसे ज्यादा चालीस हजार है, चालीस हजार, चालीस हजार, क्योंकि पॉइंट फाइव परसेंट लोगों ने कहा, फिफ्टी परसेंट लोगों का कहना है कि सी एफ ए टी चालीस हजार आएगा। और लाइफ कितने साल चलेगी? सर ज्यादातर लोगों का कहना है कि लाइफ इस जो मशीन खरीद रहे हैं इसकी लाइफ छह साल होगी। ओके, और मैंने कुछ रैंडम नंबर दिया है, ये मैं समझाऊंगा ठीक से। अब मैं पहले नंबर पे काम क्या कर रहा हूँ, ये धीरे से समझ में आ जाएगा। मैंने ना एक रेंज बनाना है, साठ हजार, चालीस हजार, तीस हजार। सर ये लिखा है साठ, चालीस, तीस, फिर तीन, पाँच और दो लिखा है, तो तीन पॉइंट थ्री क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी पॉइंट थ्री। मैंने यहाँ जीरो से ट्वेंटी नाइन तक लिख दिया, सर क्यों वो बताऊंगा। फिर लिखा पॉइंट फाइव, तो दोनों को ऐड किया तो ये आ गया क्यूमुलेटिव, और फिर तीस से सेवेंटी नाइन तक लिखा, ठीक है, और फिर टू लिखा है तो यहाँ टोटल वन हो गया, तो मैंने अस्सी से निन्यानवे तक मैंने एक रेंज बना दिया। रेंज कैसे बना रहा हूँ, प्रोबेबिलिटी को टोटल करते जा रहा हूँ, और यहाँ जीरो टू नाइन, यहाँ टेन टू फोर्टी नाइन, और फिफ्टी टू सेवेंटी नाइन, और एटी टू नाइनटी। ठीक, तैयार हो गया। यस, अब सट्टा खेलते हैं, लॉटरी। और कोई भी एक चिट बनाकर फेंका, मैंने कहा चलो, और कहाँ से कहाँ तक, दो डिजिट, और दो डिजिट तक चिट बनाया मैंने। दो डिजिट कोई भी लेना है, मतलब कहाँ से दो डिजिट ले लेना, वन से लेकर नाइन्टी नाइन तक कुछ भी हो सकता है, वन से लेकर नाइन्टी नाइन तक, ठीक है, ओके। और सर चिट बनाया आपने और फेंका, और मान लो मैं एक से सौ तक, एक से नौ, नाइन्टी नाइन तक चिट उठाने की कोशिश कर रहा हूँ और देख रहा हूँ कौन सा चिट सबसे ज्यादा बार उठेगा। इसमें बताओ सबसे ज्यादा क्या आने के चांसेस है? चालीस हजार, क्योंकि ज्यादा चिट्स यहीं का तो होगा। यस, कोई भी एक चिट उठाऊंगा, रैंडम नंबर, रैंडम नंबर बोलूंगा, चलो फोर्टी टू बोलो, फोर्टी टू कहाँ आएगा सर? यहीं आएगा। बोलो और सर, अ, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव किधर आएगा सर? ये आएगा। It means मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ, कुछ लोग कहते हैं कि यार, अ, सिमुलेशन तो कुछ भी है, कुछ भी नहीं है भैया, लॉजिक है, लॉजिक के साथ। खैर मैं कॉन्सेप्ट में घुस रहा हूँ। ये बनाया सर, रेंज बनाना आ गया कि यस। अब कोई भी एक रैंडम नंबर ले लेते हैं और रैंडम नंबर कैश फ्लो के लिए लिया नाइनटीन और लाइफ के लिए लिया तीस। तो कैश फ्लो के लिए नाइनटीन, नाइनटीन मतलब सी एफ ए टी कितना आ सकता है? साठ हजार। और लाइफ के लिए कितना लिया मैंने रैंडम नंबर? थर्टी। थर्टी कहाँ आएगा भाई? तो थर्टी यहाँ आएगा छः साल। तो एक रैंडम नंबर यूज किया नाइनटीन और थर्टी, उसके हिसाब से कैश फ्लो लिखा, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लिखा और एनपीवी निकाल लिया। छः साल चलेगी, दस परसेंट रेट है, लाइफ है साठ हजार, सी एफ टी है साठ। फिर दो रैंडम नंबर ले लिया, एक कैश फ्लो के लिए और एक लाइफ के लिए, और छः साल इस बार भी आया तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर और फिर आ गया एनपीवी। फिर एक सिक्सटी नाइन लिया और एक नाइन्टी नाइन लिया, उसके हिसाब से दिस इज सिमुलेशन। और जो आया वो ये आया। अच्छा sir, X bar, X bar कैसे किया, सबको ऐड किया, डिवाइडेड बाई पांच रैंडम नंबर लिया तो पांच से डिवाइड कर दिया, तो ये आ गया एक्सपेक्टेड एनपीवी। इसके बाद इसका यूज है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टेबल के थ्रू, लेकिन नहीं करवा रहा हूँ मैं। ये इलस्ट्रेशन डाला हुआ है, बस खत्म होने वाला है। हमारी बुक में क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, एएफएम के मॉड्यूल में ये इलस्ट्रेशन डाला हुआ है, तो प्लीज ध्यान दे दो। इसमें भी cash flow, sir cost of project है एक लाख तीस हज़ार, ये कैश फ्लो दिया और ये ईयर दिया है, तो क्या क्यूमुलेटिव प्रोजेक्ट प्रोबेबिलिटी के साथ हम काम कर सकते हैं क्या? यस, तो यहाँ क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी बनाई गई और ये रेंज बन गई। ये रेंज किसके लिए बनी? कैश फ्लो के लिए। और ये रेंज किसके लिए बनी सर? ये बन गई लाइफ के लिए। अब कोई भी रैंडम नंबर ऐसे दिया है उसने, रैंडम नंबर उसका बताएगा क्वेश्चन कैसे उठाना, सर इसको कैसे उठाना। उन्होंने पहले कैश फ्लो के लिए पहला लिया फिफ्टी थ्री और लिया नाइन्टी सेवन लाइफ के लिए, फिर ऐसे ही लेते गए। फिफ्टी थ्री मतलब कहाँ आएगा सर? फिफ्टी थ्री यहाँ आ रहा मतलब तीस हजार, और नाइन्टी सेवन कहाँ आएगा सर? नाइन्टी सेवन यहाँ आ रहा मतलब लाइफ कितने साल होगी? दस साल। उसके हिसाब से फिफ्टी थ्री तीस हजार और लाइफ कितना है? नौ साल है क्या? नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सेवन है सर, नौ साल आएगा, सॉरी नौ साल। उसके हिसाब से उन्होंने एनपीवी निकाला, ठीक, और उन्होंने एक्सपेक्टेड नहीं निकाला, ठीक है, चल रहा है, ठीक है। यही था आपका सिमुलेशन। हमें सिमुलेशन का एप्लीकेशन नहीं है, होना चाहिए था। एंड द लास्ट बेकार की चीज क्वेश्चन डाल दिए इसलिए करवा रहा हूँ, evaluation of project using utilities. Sir इसका मतलब क्या है? यूटिलिटीज का मतलब आ, उसमें पढ़ रखा है आपने, किसमें? इकोनॉमिक्स में। पर फिर भी कैश फ्लो पर डिपेंड करता है कि यूटिलिटी क्या है, खुशी गम।
सर माइनस में कैश फ्लो है तो गम, कितना गम, और सर प्लस में कैश फ्लो है तो खुशी। तो ये आपको कैश फ्लो दे देगा, ये आपको यूटिलिटी दे देगा। और यूटिलिटी क्या होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। तो आप इस यूटिलिटी के साथ प्रोबेबिलिटी भी दे देगा और बोलेगा कि बताओ एक्सपेक्टेड यूटिलिटी बताइए और प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं। सपोज एक प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट एक कैश फ्लो दे दिया चालीस हज़ार, पंद्रह हज़ार और दस हज़ार और इसकी प्रोबेबिलिटी दिया है, तो क्या एक्सपेक्टेड यूटिलिटी निकल सकता है? हाँ सर, चालीस हज़ार के सामने क्या है? साठ, तो यहाँ साठ लिख देंगे। पंद्रह हज़ार के सामने कितना है? चालीस, तो यहाँ चालीस जाएगा। और माइनस दस हज़ार के सामने कितना? माइनस बीस, और इसको एक्सपेक्टेड निकाल लोगे तो आंसर आ जाएगा। क्या जबरदस्त टाइम पास है। एक्सपेक्टेड यूटिलिटी पॉजिटिव है तो एक्सेप्ट कर लेंगे। सर ये क्वेश्चन हम छोड़ के चले जा सकते हो, ये वाला क्वेश्चन है टी वाई के ट्वेंटी वन, टाइम पास। देखें सर पंद्रह ये यूटिलिटी है, ठीक है, ये यूटिलिटीज। बोले कैश फ्लो क्या आ सकता? माइनस पंद्रह हज़ार, उस हंड्रेड माइनस दस हज़ार सिक्सटी, पंद्रह हज़ार फोर्टी, मतलब सर यहाँ आएगा माइनस हंड्रेड, बिल्कुल दस हज़ार के लिए माइनस सिक्सटी और पंद्रह हज़ार के लिए चालीस और दस हज़ार के लिए तीस और पाँच हज़ार के लिए पाँच हज़ार के लिए बीस। और यूटिलिटी को मल्टीप्लाई कर दोगे प्रोबेबिलिटी से तो जो आएगा उसका नाम कहेगा एक्सपेक्टेड यूटिलिटीज। और एक्सपेक्टेड यूटिलिटी किसका ज़्यादा आ रहा है? प्रोजेक्ट बी का, तो project B should be accepted. खत्म कैपिटल बजटिंग। एपीवी यहाँ नहीं होने वाला, वो बिजनेस वैल्यूएशन के साथ में होगा। एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू का एक क्वेश्चन है। ठीक है जी, क्लास ओवर कर रहा हूँ। और अगर इसमें कुछ करना है, अच्छे से करके जाना है, तो एक सेंसिटिविटी एनालिसिस कर लेना। डिसीजन ट्री का एक क्वेश्चन है, प्लीज़ वो कर लेना। रिप्लेसमेंट में तो कुछ आप मुझे लगता नहीं है। और ये हीलियर मॉडल वाला जो अभी लास्ट में करवा रहा था ना, जिसमें कैश फ्लो को लेकर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है एनपीवी का, कि एनपी सिनेरियो बेसिस पे करना है, वो एक बार कर लेना। बाकी ठीक है, thank you so much, bye bye.